आपको लग रहा है कि इंडिया बहुत परफॉर्म कर रहा है, ट्वेंटी सेवनटीन सिक्सटीन से लेके ट्वेंटी ट्वेंटी तक इंडिया में दिक्कतें ही दिक्कतें थी। अरे यार अभी तो टूटा था, वापस टूटा तो मेरा तो घर बार बिक जाएगा, बेचो सारा माल। जब तक लोग इस माइंडसेट से रहेंगे कि मार्केट में क्रैश आने वाला है, जब तक ऐसे थंबनेल्स चलते रहेंगे इंस्टाग्राम पे कि बारह हजार निफ्टी आ जाएगा, दस हजार निफ्टी आ जाएगा, तब तक मार्केट का क्रैश नहीं आएगा। 99 और फिर 2001 से लेके 2003 तक हमने भी स्टोन्स का बिजनेस किया है।
Anant Ladha जी के पास कौन कौन सी डिग्रीज एक बार बताना सर।
हर एक चीज की कीमत होती है और हर एक चीज का समय होता है। शायद मैं एसआरसीसी होता तो मैं सीए करता ही नहीं। Once a CA always a CA for life.
कई लोग पूछते हैं कोई टिप बताओ साहब, सर अडानी के शेयर में लगा दे क्या, अंबानी वाले में लगा दे क्या?
गलती करोगे तभी आपको लॉस होगा।
किसी ने कहा था सर stock market में लखपति बनने का बहुत आसान तरीका है, करोड़ों से चालू करो।
<laughs>
इतनी है यूट्यूब इनकम।
अमाउंट बड़ा है और आपको बड़ा मजा आएगा। अपने को यूट्यूब से डॉलर्स आते हैं, तो मेरे दस हजार इंटू दस हजार। कुछ लोग कहते हैं कि IPO खराब है, मैं कहता हूं खराब है, ये मत करो कि मेरे पास सौ रुपया सारा का सारा मैंने ट्रेडिंग में लगा दिया, मेरे गोल्स गए तेल लगाने, मेरी फैमिली के तेल लगाने, एक नहीं दस दस नाम से IPO लगाओ।
आपकी स्ट्रेटजी से 99% तो मैं सहमत हूँ, एक परसेंट।
तीन तरीके होते हैं मार्केट में पैसा कमाने के। वॉरेन बफेट एक स्टॉक को लेने से पहले सात साल स्टडी करता है। आप सात मिनट भी नहीं देखते और कहते हो कि मेरे को वॉरेन बफेट बनना है, कैसे पॉसिबल है?
हाँ हाँ,
पेटीएम की स्टोरी समझाओ ना।
पेटीएम के अंदर जो चल रहा था आम जनता का पैसा नहीं था, ऐसा लग रहा था लाला की दुकान चला रखी है।
आप कहानी तो पेटीएम की बता रहे थे, बट हमारे हाई लेवल के व्यूअर्स समझ जाएंगे। मेरे को इस पे कुछ और भी कहानी रिलेट हो रही थी धीरे धीरे। इंडिया में चल क्यों नहीं रहे स्टार्टअप्स इतने ज्यादा कि स्टार्टअप्स के stocks आते हो गए बट उसमें पैसा नहीं बन रहा, क्यों नहीं बन रहा? वो बनेगा भी नहीं।
सबसे बड़ा डिसएडवांटेज स्टार्टअप का यह है तेजी। कॉल का आविष्कार जाने किसने किया था? मिस कॉल का आविष्कार भारतीय ने किया था।
<laughs> जब भी ये सट्टे वाला समय आता है ना, इलेक्शन के आसपास, कोविड आ गया तो नोटबंदी आ गई, तो इस समय पे ये सारी चीजें जहां पे ब्लैक का काम बहुत ज्यादा होता है वो बढ़ते हैं।
जी बिजनेस कुछ एक्सपर्ट है, वो टिप दे रहे थे साहब, उस पर एक्शन हो गया। बीच में कुछ यूट्यूबर थे वो अपना कोर्स बेच रहे थे साहब, उन पे एक्शन हो गया। वहां तो वो साइकिल से आके बीएमडब्ल्यू के सपने दिखाते हैं। एक आम आदमी कहीं से नॉलेज लेना चाहता है तो ले तो ले किससे?
सुनो सबकी, करो मन की। कभी भी टिप पे तो आप पैसा कमा ही नहीं पाओगे।
कुल मिला के लर्निंग करोगे तो एल हट जाएगा और अर्निंग आ जाएगी, और अगर लर्निंग नहीं की तो अर्निंग हट के एल रह जाएगा। एल मतलब <laughs> लॉस। तो हेलो एवरीवन, आज हमारे साथ हैं Anant Ladha भाई, और मैं इसके बारे में बहुत ज़्यादा इंट्रोडक्शन नहीं देने वाला क्योंकि यूट्यूब के जो फाइनेंस यूट्यूबर की बात है या बिजनेस यूट्यूबर की बात है, उसकी जो सबसे जो फर्स्ट मूवर्स लोग थे कि जो भी यूट्यूब पे फाइनेंस को देखता है, ऐसा बहुत मुश्किल है कि अनंत भाई को नहीं जानता होगा। सौ में से निन्यानवे लोग जानते हैं, पहचानते हैं और बहुत मानते हैं। तो आज हमारे मित्र हैं, तो अब मेरा मानना है कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हमने पॉडकास्ट पे उन्होंने कही है, आज कोई नई चीज़ें इनके मुंह से निकालने का प्रयास करेंगे जिससे बाकी जो भी लोग हैं उनको नया कुछ सीखने को मिले। तो अनंत भाई welcome आपका पॉडकास्ट पे।
थैंक यू भाई for such a sweet introduction. आप हमेशा ही प्यारे रहते हो यार।
अरे सर थैंक यू। मैं कह रहा था सर अनंत जी कि अभी stock market के बारे में, बहुत फॉर्मल रखते, इनफॉर्मल रखते हैं इसको। अभी stock market नित नई ऊंचाई बना रहा है, रोज खोलो आज ये रिकॉर्ड टूटा, आज वो रिकॉर्ड टूटा, तो आपको क्या लगता है कि ये हो किस कारण से रहा है और ये बुल रन कब तक क्या रहेगा?
देखो, stock market की ना एक साइकिल चलती है। सबसे पहले मार्केट एक स्लम्प में जाता है, उसके बाद थोड़ा चलना स्टार्ट होता है, फिर एक एक्चुअल बुल रन आता है, उसके बाद फिर वापस कंसोलिडेट करता है, नेक्स्ट बुल रन आता है और फिर एक बड़ा क्रैश आता है।
हम्म।
ये पूरे दस साल में अगर आप पिछले इंडिया का तो खैर बहुत छोटा इतिहास है, अगर आप यूएस का भी देखोगे तो ये एक साइकिल चलती रहती है। अब आप बोलोगे नया हाई बना रहा है, अब क्वेश्चन ये है कि नया हाई अभी तक का बना रहा है या लाइफ टाइम नया हाई बना रहा है।
हम्म,
पास्ट में से लेके अगर आप कंपेयर करोगे तो आपको लगेगा नया लाइफ टाइम हाई बन गया, पर अगर आप फ्यूचर देखोगे तो आपको लगेगा नहीं यार अभी तो हम इंडिया के पर्सपेक्टिव में बहुत स्कोप बाकी है।
हम्म,
इसका सबसे मेन कारण यह है कि जिस तरीके से इंडिया ग्रो कर रहा है, आपने जीडीपी के नंबर अभी कल ही आए हैं, जब हमें दिख रहा है कि आठ परसेंट से ऊपर की जीडीपी की ग्रोथ रेट आ रही है तो ऑब्वियसली सबको दिखेगा कि इंडिया में कुछ अच्छा हो रहा है। इंडिया में बढ़ने का सबसे मेन कारण एक ये भी है, अभी तक इंडिया वर्ल्ड के पर्सपेक्टिव में सिर्फ एक ऐसा नेशन था जहां पे कुछ पैसा आता था जो डेवलपिंग कंट्रीज में इन्वेस्ट करना चाहते थे, बड़े इन्वेस्टर्स बाहर के, और कुछ पैसा एलोकेट कर रहे थे उनके लिए। इंडिया एज अ बहुत छोटा सा एलोकेशन था उनके लिए, उनके लिए कोई इंडिया एक बड़ा नहीं था कि यार हमें इसमें ध्यान देना है।
हम्म, हम्म,
वो तो जब उनका डेवलपिंग कंट्रीज में इन्वेस्टमेंट जाता था तो इंडिया में भी चले जाता था। वो इन्वेस्टमेंट पिछले दस सालों में ऑलमोस्ट डबल हो गया है बिकॉज इंडिया का एलोकेशन इतना बड़ा हो गया। अगर आप आज डेवलपिंग कंट्रीज की बात करोगे, आप कहाँ निवेश कर सकते हो? क्या आप चाइना में करोगे? आपको हमेशा डर लगा रहता है कब वो भाग जाए कब कर जाए।
सही बात।
आप क्या पाकिस्तान बांग्लादेश में करोगे? आपको वहां पे स्कोप ही नहीं है, उनकी तो ऑलरेडी डेट इतना ज्यादा है कि वो कभी भी डूब सकते हैं। सो, जब आप डेवलपिंग नेशंस में देखते हो तो इंडिया से बेटर नाम आपके पास है ही नहीं। जब आपको देखिए, आप इसके लिए आप ऐसा देखो कि मैं हूं एक यूएस का इन्वेस्टर, मुझे इन्वेस्ट करना है अपना पैसा सारा, मैं यूएस में इन्वेस्ट नहीं कर सकता बिकॉज यूएस में सारा इन्वेस्ट करने में मेरा रिस्क रहती है, प्लस यूएस के मार्केट की भी एक लिमिटेशन है वो जो रिटर्न दे सकता है। अब मेरे को डेवलपिंग मार्केट में इन्वेस्ट करना है, जब मैं डेवलपिंग मार्केट को देख रहा हूं तो सबसे पहला नाम मेरे सामने आ रहा है इंडिया।
इंडिया।
तो जब भारत आएगा सबसे पहले तो ऑब्वियसली यहाँ पे एलोकेशन बढ़ेगा, और एलोकेशन बढ़ेगा तो इवेंचुअली हम देखेंगे कि मार्केट चलेगा। अब आपको लग रहा है कि इंडिया बहुत परफॉर्म कर रहा है, इंटरेस्टिंग बात मैं ये बताता हूं, 2011 से लेके 2020 इंडिया के मार्केट ने यूएस के मार्केट से भी कम परफॉर्म किया है, बिकॉज 2017 16 से लेके 2020 तक इंडिया में दिक्कतें ही दिक्कतें थी। कभी नोटबंदी हो गई, कभी जीएसटी आ गया, कभी कुछ नए रिफॉर्म्स आ गए, कभी कभी जैसे लग रहा था कि वापस से सारी चीजें सेटल हो गई और अब हमारे एक नए रेस पे चलने वाले, कोविड आ गया।
हम्म, कोविड आ गया।
तो पिछले ऑलमोस्ट 2010 से लेकर 2020 तक हम लोग रुके हुए ही थे।
हम्म,
अब हम चलना स्टार्ट हुए गलती से कि चलो एक बार वापस से एक बार सारी चीजें लेवल जीरो हुई, अब हम चलना स्टार्ट हुए। तो आपको लग रहा होगा कि यार बहुत चल गया क्योंकि आपने कोविड के बाद चढ़े हो। अगर आप पुराने इन्वेस्टर हो तो आपको पता है 2007 से 2017 तक रिलायंस के रिटर्न थे जीरो, जो आप कहते हो इंडिया का बेताज बादशाह है। तो अभी है थोड़ा दम बाकी है, चलने दो।
सही बात। मतलब कुल मिला के जो इंडिया मिसलेनियस आइटम था फॉरेन के लिए कि हाँ ठीक है थोड़ा बहुत इधर भी कर दो, वो काइंड ऑफ मेन मार्केट बन के आ गया है। और जैसा आपने कहा कि भाई ये जो बांग्लादेश, पाकिस्तान या अफ्रीका भी आदमी है, तो यार रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट तो छोड़ दो, रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट भी नहीं है। जेब का पैसा वापस आएगा कि नहीं आएगा पता नहीं, रिटर्न तो भूल ही जाओ।
तो सही बात है, इंडिया इसलिए चल रहा है। तो क्या सिर्फ फॉरेक्स ही चल रहा है, डोमेस्टिक भी तो बहुत तेजी से चल रहा है? क्योंकि बीच में तो ऐसा था कि फॉरेक्स ने पैसा डाला तो मार्केट चल गया, फॉरेक्स ने पैसा नहीं डाला वो उन्होंने निकाला तो मार्केट बैठ गया। लेकिन आज की डेट में तो डोमेस्टिक भी इतने हावी हो रखे हैं कि फॉरेक्स का पैसा चला भी जाता है तो बहुत ज्यादा मार्केट पे फर्क नहीं पड़ता। ये भी एक कारण है।
बेस्ट बात यह है कि इस रैली में सबसे ज्यादा पैसा इंडियन इन्वेस्टर ने कमाया। हम लोग कहते हैं इंडियन इन्वेस्टर कि तुम्हें कुछ नहीं आता, तुम समझ नहीं आते, तुम रिटेल इन्वेस्टर, तुम लॉस करोगे, तुमसे पैसा नहीं बनेगा। पर रियलिटी यह है कि इस बार में पैसा सबसे ज्यादा बनाया उन्होंने ही है। उन्होंने अपनी एस आई पीज बढ़ाई है। अभी एस आई पीज का जो फिगर आ रहा है मंथली वो लाइफ टाइम हाई पे चल रहा है। आप सोचो कि अगर एफ आई एस पांच दस हजार करोड़ रुपए पहले निकालता था मार्केट से तो मार्केट ऊपर नीचे हो जाता था। आज हमें छींक भी नहीं आती बिकॉज इंडिया का इन्वेस्टर इतना पैसा डाल रहा है ऑलरेडी मार्केट में। और देखो इसमें ना एक कंजम्पशन की स्टोरी चलती है। आप भी सीईओ, मैं भी सीईओ, यहाँ पे भी हमारी ऑडियंस बेसिक अकाउंट समझती है। Expenditure is equal to income. किसी का खर्चा किसी की इनकम होगी। अगर आप खर्चा करोगे तो किसी ना किसी तो इनकम हो रही है।
सही बात है।
आपने एक टी शर्ट खरीदी जो कंपनी ने खरीदा, जिस कंपनी की आपने खरीदी उसकी इनकम हो गई। तो खर्चा और एक्सपेंडिचर दोनों इक्वल चलता रहता है। जिस कंट्री में ज्यादा खर्चा होगा उस कंट्री में ज्यादा इनकम होगी। जितनी इनकम होगी उतनी जीडीपी ग्रो होगी, जितनी जीडीपी ग्रो होगी उतनी कंट्री ग्रो होगी। बेसिक मैथ्स है। अब इंडिया में खर्चा ज्यादा होगा, आपको ये प्रूव करना है। अब ये कैसे प्रूव होगा? आप सिंपल सा एक लॉजिक लो, अपने घर में डिवाइड कर दो, जितने भी आपके घर के आदमी हैं, जितने भी आपके घर में लोग हैं उनको डिवाइड कर लो, या फ्रेंड सर्कल को डिवाइड कर दो। एक तरफ रखो तीस साल से ऊपर के, एक तरफ रखो तीस साल से नीचे के आदमी।
हम्म,
अब खुद सोचो कि वेल्थ किसके पास ज्यादा है, यूजुअली लाइफ में सक्सेसफुल कौन ज्यादा है, पैसा किसके पास ज्यादा है, किसने लाइफ में कुछ उखाड़ा है अभी तक। आप बोलोगे थर्टी प्लस, महंगा फोन थर्टी बिलो वाले के पास होगा।
थर्टी प्लस, थर्टी प्लस, हाँ वो कंज्यूमर स्टोरी डिफरेंट हो गई है। सही बात,
महंगा फोन थर्टी बिलो, पंद्रह साल का बच्चा लेके घूम रहा है आज के दिन डेढ़ लाख का फोन।
सही बात।
तो बच्चे एक्सपेंडिचर करते हैं। हम जब फाइनेंशियल प्लानिंग करते हैं क्या गोल बनते हैं? बच्चे की मैरिज, बच्चे की शादी, रिटायरमेंट क्योंकि बच्चा नाकारा निकला तो क्या होगा, <laughs> वेकेशन क्योंकि बच्चा कह रहा है, कार क्योंकि बच्चे को चाहिए एक रूफटॉप वाली कार। तो बच्चे के रिलेटेड एक्सपेंडिचर बहुत होते हैं। और इंडिया में आज के दिन एवरेज एज है सत्ताईस साल, बच्चा है इंडिया, और इंडिया में जब इतना एक्सपेंडिचर करेगा बच्चा तो इंडिया की इकोनॉमी बढ़ेगी। ये सिंपल सी कंजम्पशन की स्टोरी बन रही है।
और एक और निकलता है कि माइंडसेट शिफ्ट भी हो गया। जैसे पुराना जो एटी, जैसे मान लो बच्चे, हम भी जब बच्चे थे, अगर अभी भी बच्चे हैं अपन तो, लेकिन जो अभी भी वाली बात है, अगर एटीज़ नाइन्टीज़ की बात की जाए तो वहाँ का यूथ भी पैसा कम खर्च करता था, पैसा था ही नहीं मार्केट में, एक ब्रांड ही नहीं लेने को। अब आज की रेट में एक तो जनरेशन आ गई योलो वाली, यू लिव ओनली वंस, जिंदगी जिएंगे ना दोबारा, ना जिंदगी मिलेगी ना दोबारा। लेकिन कई लोग कहते हैं जैसे मार्केट में कि यार बहुत तेजी से बढ़ गया, आप तो यार बबल ही हो गया, अब इलेक्शन इलेक्शन की कहानी है, इलेक्शन के बाद तो भाई साहब धड़ाम आना ही वाला है। और कई लोग आजकल एक पॉडकास्ट में वैसे भी एक नई कम्युनिटी है, जैसे एस्ट्रोलॉजर कम्युनिटी और चली है, उनका तो भाई साहब हर चीज़ पे ओपिनियन है, स्टॉक मार्केट पे भी एक ओपिनियन है कि भाई साहब ये वाला तो क्रैश गया। तो इस पे क्या बोलते हो, मतलब एस्ट्रोलॉजर को ना छोड़ के इकोनॉमिक माइंड से क्या बोलते हो, जाएगा नहीं जाएगा नीचे?
जब तक आप ये बात करोगे स्टॉक मार्केट जाने वाला है, नहीं जाएगा।
अच्छा,
अब मैं जब भी लोगों से मिलता हूँ ना, मैं सबसे पूछता हूँ कि भाई क्या क्या लग रहा है मार्केट, मतलब अपन अपना ओपिनियन एक तरफ, अपन ही जानना चाहते हैं कि लोगों का ओपिनियन क्या चल रहा है। जब मैं लोगों से पूछता हूँ, लोग कहते हैं यार तेजी तो बहुत हो गई, मंदी आ सकती है, डर लग रहा है, बट तेजी बहुत हो गई। मैंने कहा तेजी में कमाया आपने? बोला बस मैंने कमाया नहीं बट बहुत मजा आया। मैंने कैसे मजा आया? बढ़ रहा है ना मार्केट डेली।
हाँ।
तो जब हम लोगों के पोर्टफोलियो खोल के देख रहे हैं, स्पेशली डायरेक्ट stocks वाले, म्यूचुअल फंड वालों को छोड़ दो, वो प्रॉपर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, वो पैसा कमा के जाएंगे, मार्केट क्रैश हो जाएगा तो वो और कमाएंगे, वो तो एक अलग क्लास हो गई, वो तो पैसा कमाने ही वाले हैं।
हम्म
अगर मैं डायरेक्ट stocks की बात कर रहा हूं, आदमी पोर्टफोलियो किसी के पास नहीं है, मजा सबको आ रहा है कि मार्केट बहुत बढ़ रहा है, पोर्टफोलियो बहुत कम लोगों के पास है जो होल्ड कर पा रहे हैं इस रैली में। तो जब तक लोग ये डरेंगे और इस डर से माल काटते जाएंगे, अभी भी जैसी लाइफ टाइम हाई हुआ, कहा अरे यार अभी तो टूटा था, वापस टूटा तो मेरा तो घर बार बिक जाएगा, बेचो सारा माल। जब तक लोग इस माइंडसेट से रहेंगे कि मार्केट में क्रैश आने वाला है, जब तक ऐसे थंबनेल्स चलते रहेंगे इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब पे कि बारह हजार निफ्टी आ जाएगा, दस हजार निफ्टी आ जाएगा, तब तक मार्केट का क्रैश नहीं आएगा। और क्रैश क्या नहीं आएगा? कभी भी आएगा, पर जब आएगा आपको पता नहीं होगा, आप फुल्ली इन्वेस्टेड हो गए और उस क्रैश में आप इन्वेस्ट और करते जाओगे।
हम्म
तो ये हिस्ट्री कहती है हमेशा, और हर बार हमें लगता है दिस टाइम इट्स डिफरेंट, इस बार कुछ नया होगा, इस बार कुछ नया नहीं होगा, जैसा हर बार होता है वैसा ही होगा। और आपको देखने वाली बात है कि क्या आपने पुरानी लर्निंग से इंपॉर्टेंट पॉइंट समझे या नहीं समझे। और होता क्या है, दस साल में एक बड़ा क्रैश आता है। अब वो एक बड़े क्रैश के लिए वो कहते हैं ना कि एक बार तो क्रैश होना ही है।
हम्म।
उस समय आपके अगर डायरेक्ट stocks में काम करते हो, आपने दस परसेंट का अपना स्टॉप लॉस लगा रखा है, आखिरी बार जब मार्केट एक्चुअली टूट रहा होगा आपके दस परसेंट मार्केट में जाएंगे। अगर आपने ये सोच लिया और पूरी रैली को एंजॉय किया, आप पैसा कमाओगे।
हम्म।
अगर आप ये सोच रहे हो हर एक साल की मार्केट टूटा, हर मार्केट टूटा, मार्केट गया, मार्केट गया, आप पैसा कमा ही नहीं पाओगे। और अगर आप दस से पंद्रह परसेंट की बात कर रहे हो, पिछले पच्चीस साल में दस से पंद्रह परसेंट मार्केट तीन साल को छोड़ के हर साल में टूटा है।
अच्छा,
तो पंद्रह परसेंट का करेक्शन तो इस साल भी आएगा। अगर आप पंद्रह परसेंट के करेक्शन को बोल रहे हो कि मार्केट क्रैश होने वाला है, हाँ होगा। क्या प्रोबेबिलिटी है? नाइंटी परसेंट के ऊपर की। किसने बोला? पास ने बोला,
पाँच ने बोला। और हिस्ट्री हमेशा खुद को रिपीट करती है, तुम मानो चाहे ना मानो।
मानो चाहे मत। क्या बट वहां से क्या बाउंस बैक होता है? बाउंस बैक बहुत स्ट्रांग हो रहा है। मुद्दे की बात अभी सबसे मेन ये है कि जो करेक्शन पहले होता था ना, वो लंबा चलता था।
हम्म
आज के दिन जो इंडिया के सबसे बड़े बुल्स बने हुए हैं कि भाई इंडिया एक बड़े बुल रन में, मैं नाम किसी का नहीं ले सकता यहाँ पे क्योंकि थोड़ा सा वो कंट्रोवर्शियल हो जाएगा, बट आज के दिन investing में इंडिया में जो जी रहे लोग, उनमें से जो टॉप पांच नाम लिखाओगे, उन टॉप पांच में से तीन नाम ऐसे हैं जिन्होंने दो हज़ार तीन, जब दो हज़ार चार से दो हज़ार सात mothers of all bull run था, सबसे बड़ी तेजी आई थी।
हम्म
दो हज़ार तीन में उनका आउटलुक मनी में स्टेटमेंट आया था कि हम तो सोच रहे हैं कि हमारा जो बिजनेस चल रहा है इसको छोड़ के कुछ और करे, स्टॉक मार्केट तो खत्म हो गया, इंडिया खत्म हो गया, इंडिया का स्टॉक मार्केट कभी नहीं चलेगा।
हम्म
इतने नेगेटिव स्टेटमेंट्स आपको उन लोगों के मिलेंगे, आपको खुद को लगेगा यार ये तो आज के दिन हमारा सबसे बड़ा बुल बना हुआ है, क्योंकि उन्होंने भी अपनी गलती से सीखा कि स्टॉक मार्केट में पैसा कमाने के लिए आपको विश्वास होना चाहिए।
हम्म।
अगर आपको अपनी विश्वास पे विश्वास नहीं है तो आप पैसा नहीं कमा पाओगे। नाम मैं नहीं ले रहा, आप जाके आउटलुक मनी के अगर थोड़ा बहुत भी ढूंढ लोगे ना, आपको मिल जाएंगे मैं किन नाम की बात कर रहे हो।
अब एडिटर साहब यही करेंगे, अभी आप बोल रहे होंगे और आपके नीचे वो चला रखे होंगे।
<laughs> मुश्किल होगा बट मिल जाएगा तो I will be very happy.
नहीं नहीं सर, मैं ये ये रील वायरल होनी चाहिए, ये नाम रील वायरल हो जाएगी, नाम लोग ढूंढ के कमेंट में डाल देंगे। तो भैया रील को वायरल करना ताकि नाम पता चले हमें। अभी आपने बात कर रहे थे, आप भी सीए हो, मैं भी सीए हूँ, आप सीए के अलावा और भी बहुत कुछ हो। अभी हमने गूगल पे रिसर्च कर रहे थे हमारी टीम, तो हमने कहा anant ladha पे देखे क्या दुनिया सवाल जानना चाहती है, तो हम anant ladha सर्च किया तो गूगल आगे से होता है anant ladha ऑल डिग्रीज।
तो दुनिया यही सर्च करी हुई इतनी कितनी डिग्री है। तो साहब एक बार ये वाली रील भी बना के डालेंगे। <laughs> Anant Ladha जी के पास कौन कौन सी डिग्री से एक बार बताना सर, बच्चों को थोड़ा सा मोटिवेशन मिले या थोड़े बच्चे डिप्रेशन में जाकर इतनी भी डिग्री होती है क्या?
ये यार मैं बताता हूँ, बिल्कुल बताता हूँ, बट इसमें डिग्री के लिए ना बहुत सिंपल सा मा-, मामला होता है। अगर आपकी पहली डिग्री सॉलिड हो जाए ना, बाद की डिग्री होना आपके लिए ईजी हो जाता है, क्योंकि आप कहते हो ना फाउंडेशन स्ट्रांग हो गई।
हम्म।
और जब पहली एक बड़ी डिग्री आप ले लेते हो ना, आपको कॉन्फिडेंस इतना हाई रहता है कि आगे दो तीन डिग्री आपको फ्री मिलती है। सो आपको भी नाम से लगेगा कि यार बहुत डिग्रीज हो गई, बट मैंने भी इतना स्ट्रगल करा है जितना हर एक आदमी कर रहा है या कर रहा करेगा आने वाले समय पे। और ऐसा नहीं कि मुझे भी डिग्री मिल गई थी। सबसे पहले मेरा सपना था एसआरसीसी जाना, मैं एक मार्क्स से मिस किया था एसआरसीसी, एसआरसीसी नहीं पहुंचा मेरे को।
हम्म।
आज भी मैं अभी एसआरसीसी में सेशंस नहीं जाता हूँ, आज तक मैंने एक सेशन के लिए मना नहीं किया एसआरसीसी में, जस्ट बिकॉज वो मेरा सपना था कि भाई एसआरसीसी जाना है। और जब सेशन के लिए बुलाता है मैं तो पक्का हूँ आपके पास, तो और कहीं जाऊँ नहीं जाऊँ, क्योंकि वो मेरा सपना था। तो ऐसा नहीं है कि सब कुछ आपको मिल जाएगा, पर हाँ मतलब हर एक चीज़ की कीमत होती है और हर एक चीज़ का समय होता है कि किस समय आपको क्या मिल रहा है।
सही बात।
शायद वही बेस्ट था आपके लिए। शायद मैं एसआरसीसी होता तो मैं सीए करता ही नहीं, अगर मैं सीए करता नहीं तो मेरे को सीएफए भी नहीं मिलता, सीएफपी भी नहीं मिलता, एलएलबी तक तो मैं सोचता ही नहीं कि यार मैं फाइनेंशियल प्लानिंग करूंगा तो मुझे एलएलबी की जरूरत पड़ेगी। सो ये सब सारी डिग्रीज अभी जब आप नाम सुनते हो आपको लगता है कि बहुत ईजी रही होगी, ईजी नहीं थी, बहुत डिफिकल्ट थी। और जितनी आई थिंक जब, जब भगवान आपको टेस्ट करे ना, ये काफ़ी मुद्दे की भी बात है कि जब आपको भगवान टेस्ट करे और टेस्ट जितना डिफिकल्ट हो रहा है, अगर आप उसको पास कर जाओगे तो इतना ही फ्रूटफुल भी आपको चीजें मिलेगी।
हम्म। फ्रूटफुल भी होने वाला है, सही बात।
बट वो डिफिकल्ट में आप कहाँ रुकोगे वही आपको डिफाइन कर देगी आपको लाइफ में कितना मिलेगा।
तो आपने भी इतनी डिग्रियों के नाम बताए। एक एक चीज़ है कि ये जो डिग्री की अभी आप जैसे वो डिग्री की अब आप आए stock market की दुनिया में और अभी आप यूट्यूब क्रिएशन में भी काम कर रहे हैं, तो उस डिग्री का आपको इन दोनों जगह में बेनिफिट मिला काफी?
बहुत फायदा मिला। जैसे फॉर एग्जांपल सीएफए जो आप stock market में देखते हो ना, सीएफए लेवल थ्री की बुक्स तो इतनी प्यारी है, पूरी की पूरी प्रैक्टिकल नॉलेज पे है कि क्या क्या बायसेस होते हैं, किस तरीके से आप stock market को स्टडी करते हो, क्या टेक्निकल एनालिसिस होता है, सारी चीजें आपको सीएफए ने सिखा रखी है।
हम्म। हम्म।
तो सीएफए आपको डायरेक्टली हेल्प करता है। जब आप सीएफपी की बात करते हो, सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्लानर, वो आपको प्रॉपर पोर्टफोलियो बनाने में हेल्प करता है। mutual funds में कौन सा म्यूचुअल फंड लेना है, डेट कितना होना चाहिए, इक्विटी कितना होना चाहिए, पोर्टफोलियो में गोल्ड कितना होना चाहिए, एलोकेशन कैसे डिसाइड होता है, फाइनेंशियल प्लानिंग अगर करनी है किसी की, आपकी, आपको खुद की भी करनी है तो कितना इंश्योरेंस, कितना, क्या क्या आपके पोर्टफोलियो में रहना चाहिए, वो सब आपको सीएफपी बताता है। अब लॉ कैसे हेल्प करता है? जो भी कंट्री डेवलपिंग से डेवलप जाती है उसमें सबसे मेजर रोल लॉयर्स का आता है, क्योंकि वहां पे जब कंट्री शिफ्ट ले रही होती है ना, शिफ्ट लेते वक्त लॉ में बहुत चेंज होते हैं। इंडिया में हम देख रहे हैं लॉ बहुत चेंज हो रहे हैं, तो अगर आप लॉ से कनेक्टेड हो ना तो आपके लिए कई बार काफी चीजें इजी हो जाती है।
हम्म।
हंड्रेड परसेंट। और सीए तो अपना बेस है, मतलब फाउंडेशन ही सीए, मतलब मैंने बाकी डिग्रीज की बात कर ली, सीए तो अपना बिल्कुल फाउंडेशन है, ये आपको मेहनत करना सिखा देती है और कुछ सिखाए नहीं सिखाए,
हम्म। सीए स्ट्रगल करना सिखाता है। एक, एक कुर्सी पे बैठ के छह घंटे बिना हिले, बिना चाय पिए, बिना खाना खाए, बिना मूवी देखे, बिना दोस्तों से मिले कैसे फोकस करना है, ये तो सीए सिखा देता है सब।
स्ट्रगल करना सिखाता है। Once a CA always a CA for life. आप लाइफ के लिए सीए बनते हो, ऐसा नहीं कि मैंने सीए एग्जाम पास किया है। Struggle is important in CA.
और सीए में एक और चीज है कि जिस, जिसने सीए कर लिया वो स्ट्रगल से डरता और नहीं है। जैसे कोई मुझे कहे कि यार एक नया लॉ आया उसको पढ़ना, अब आम आदमी बोलेगा यार नया लॉ कौन पढ़ेगा, कैसे पढ़ेगा, टफ होगा। नया लॉ है ना, कितना का है? बोले दो सौ, दो सौ पेज है, आज रात को पढ़ के कल सुबह बताता हूँ तेरे को क्या है। तो पढ़ने का कॉन्फिडेंस है कि 200 पेज तो अपन पढ़ ही लेंगे और पढ़ भी लेंगे, अपन को समझ भी आ जाएगा और मैं अगले दिन तुझे समझा भी दूंगा।
हम्म।
ये जो कॉन्फिडेंस आता है ये सीए की डिग्री से आता है, तो मानना पड़ेगा, क्योंकि अपन ने लॉ पढ़े हैं, उसको पढ़ा है और जगत में समझाया भी है। डन। तो stock market में भी एक चीज, जैसे भी आपने कहा कि म्यूचुअल फंड में जो काम कर रहे हैं उनको तो पैसा कमाना ही कमाना है, वो तो कमाएंगे ही कमाएंगे, बल्कि क्रैश होगा तो ज्यादा कमाएंगे। स्टॉक वालों को देखने वाली बात है। तो म्यूचुअल फंड वाले ऐसा क्यों है भाई साहब, वो क्यों कमाएंगे? क्योंकि व्यूअर्स जो आपके सुन रहे हैं वो जानना चाहेंगे कि स्टॉक में डायरेक्ट इक्विटी में, कई लोग पूछते हैं कोई टिप बताओ साहब, सर अडानी के शेयर में लगा दे क्या, अंबानी वाले में लगा दे क्या, सर पेटीएम पे क्या राय है आपकी? तो वो इंडिविजुअल स्टॉक पूछ के उसमें लगाना चाहते हैं, वो स्ट्रेटजी उनकी बेटर है, या एक म्यूचुअल फंड में लगा के यार मेरे को टिप विप नहीं चाहिए, म्यूचुअल फंड लगा दिया, ये जाने इसका काम जाने, क्या बेटर है?
देखो म्यूचुअल फंड में क्या होता है, म्यूचुअल फंड में आपको लॉस करने के लिए गलती करनी पड़ेगी बड़ी, तब आप लॉस करोगे।
हम्म।
जैसे गलती क्या करी, 2015 से 2019 तक हमने म्यूचुअल फंड के यूनिट्स कलेक्ट करे और 2020 में 2013 के भाव में बेच दिया।
हम्म।
गलती करी आपने तो उसका आपको भुगतान देना पड़ा। गलती करोगे तभी आपको लॉस होगा। अगर आप बेसिक्स बिल्कुल फंडामेंटल्स आपके क्लियर है तो आप पैसा कमा के जाओगे। स्टॉक्स में आप सही होगे तो पैसा कमाओगे, वहां पे गलती की पेनल्टी तो लगेगी, वो तो मान के चल रही है। यहाँ पे आपको सही भी होना पड़ेगा, आपको स्किल भी आना पड़ेगा। हम लोग अपने एजुकेशन में इतना टाइम देते हैं, हम लोग कोई भी स्किल डेवलप करने में टाइम देते हैं।
हम्म।
हम लोग सीए बनने में हमें चार साल लग जाते हैं, डॉक्टर को दस दस साल लग जाते हैं, इंजीनियर बनने में चार पांच साल लग जाते हैं। स्पेशलाइजेशन अगर आप इंटीरियर कर रहे हो तो आपको स्टार्टिंग छह साल तो कोई पूछता भी नहीं जब तक आप इंटर्नशिप करते हो, प्रॉपर एक नॉलेज लेते हो। आप जब आप ट्रेडिंग करने आते हो, स्टॉक्स में आते हो, आपको लगता है आप पहले छह महीने में आपको कमाना चाहिए, तो वहां पे आपने क्या स्किल का टाइम नहीं दिया। एक बार स्किल डेवलप हो गया तो आप जीवन भर कमाओगे यहाँ से, पर जब तक स्किल डेवलप नहीं हो रहा तब तक आपकी वो गलतियां होगी।
हम्म।
गलती की यहाँ पे कॉस्ट भी बहुत ज्यादा है। stock market में स्पेशली ऑप्शंस में या डायरेक्ट ट्रेडिंग करने पे रातों रात अमीर बनना पॉसिबल नहीं, पर गरीब बनना बहुत पॉसिबल है। आप रातों रात एक करोड़ कमा नहीं सकते, पर एक करोड़ का दस करोड़ भी गंवा सकते हो। यहाँ पे मेरे दादाजी हमेशा कहते हैं, जो stock market में आता है ना, जो पहली बार आता है, वो आता है बहुत सारा पैसा लेके, जाता है बहुत सारा ज्ञान लेके।
हम्म।
फिर वो ज्ञान लेने के बाद अपना वापस से पूरा का पूरा तामझाम करता है, वापस से पैसा इकट्ठा करता है, और अगली बार जब आता है तब फिर वो कुछ धमाल करके जाता है मार्केट में। पहली बार तो ये ज्ञान और पैसे का एक्सचेंज होता है।
पैसा लेगा मार्केट और फिर देगा ज्ञान बदले, मतलब वो ट्यूशन फीस वहां से देनी है।
ज्ञान
या तो अपनी स्किल पे, नॉलेज पे वैसे पैसा खर्च कर लो, नहीं किया तो मार्केट कहेगा मैं अभी एक दिन में जो तुम छह महीने में फीस देते और छह महीने धीरे धीरे सीखते, मैं तुम्हें एक रात में एक ऑप्शन में लॉस करा के अभी सिखाता हूँ। तो किसी ने कहा था सर stock market में लखपति बनने का बहुत आसान तरीका है, करोड़ों से चालू करो फटाफट लखपति बन जाओगे।
<laughs>
तो अभी जैसे स्टॉक की अपन बात करते हैं, म्यूचुअल फंड बेस्ट ऑप्शन है आपकी नजर में हमेशा।
स्टार्ट करने के लिए आपका म्यूचुअल फंड का पोर्टफोलियो होना चाहिए। आप stock market को भी करो, सीखो, क्योंकि एक बार आपने ये स्किल सीख लिया ना, ये आपको पूरे जीवन भर कमा के देगा। आपको इवन आप रिटायर हो गए उसके बाद भी आपकी आंखें और तेज हो जाएगी चार्ट पढ़ने में। तो आप स्किल सीखो, पर ये मत करो कि मेरे पास सौ रुपया सारा का सारा मैंने ट्रेडिंग में लगा दिया, मेरे गोल्स गए तेल लगाने, मेरी फैमिली गई तेल लगाने, मेरा ना इंश्योरेंस है, ना मेरा प्रॉपर पोर्टफोलियो बना हुआ है, ना मेरा टर्म है, ना हेल्थ है, ना लाइफ है, ना मैंने लाइफ तो इंश्योरेंस में सिर्फ टर्म ही लेना है वैसे भी आपको, ना मैंने कोई म्यूचुअल फंड का पोर्टफोलियो बना रखा है, सीधा सब कुछ स्टॉक ट्रेडिंग कर रहा हूं और मेरे को आता रहता कुछ भी नहीं है।
हम्म, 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 हम्म।
ये बेस्ट कॉम्बिनेशन होता है पैसा डुबाने का।
इसमें सर एक और चीज, एक वर्ड जो आपने बोला, जैसे कई लोग हैं, ये लॉबी बनी stock market के अंदर ही दो लॉबी है। एक है investing लॉबी कि अच्छा स्टॉक चुनो, खरीदो, बैठ जाओ, मस्त रहो, आप दस साल बीस साल बाद कमाना।
एक लॉबी है कि भैया ट्रेडिंग लॉबी, सुबह घुसेंगे शाम को कुछ कमा के निकलेंगे। कोई बंदा एकदम शॉर्ट टर्म है कि सुबह घुसेंगे शाम को कुछ कमा के लाएंगे, कोई हफ्ते हफ्ते में कमाता है, कोई महीने महीने में कमाता है। पर एक तो ट्रेडर है कि एक टिप बढ़िया बताओ कि अच्छा सौ रुपये पे शेयर पकड़ लो, एक सौ बीस पे प्रॉफिट बुक करके निकल जाओ, फिर आ जाएंगे। तो एक तो ट्रेडिंग कम्युनिटी हो गई, ये लॉबी ये कहते हैं हमारा काम बढ़िया है, बहुत ज़्यादा कैपिटल नहीं लगानी, रोज के पैसे हम कमा लेते हैं और कोई टेंशन बाजी नहीं है। investing वाले कहते हैं यार इसमें कोई नहीं है, आज कमाओगे कल नुकसान हो जाएगा, ये तो जुआ है, सट्टा है, असली गेम तो investing है। तो इस पे आपकी क्या ओपिनियन है, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा वेल डाइवर्सिफाइड एक्सपीरियंस के साथ आते हो, आपके पास एक्सपीरियंस है, क्वालिफिकेशन है, दुनिया देखी है, तो you are the best person to answer that.
भाई इसमें ना बहुत सिंपल चीज है, तीन तरीके होते हैं मार्केट में पैसा कमाने के। पहला होता है आपका इमोशनली डिफिकल्ट तरीका। अब वो कौन सा हुआ? वॉरेन बफेट साहब का, कि भाई दुनिया कह रही है 1999, 1998 में कि भाई टेक्नोलॉजी चलेगा, और आप कह रहे हो कि टेक्नोलॉजी स्टॉक में लूंगा ही नहीं, आप अंडर परफॉर्म कर रहे हो, दुनिया बोल रही है कि आप खत्म हो गए और आप बस बैठे हो अपने पीएसयूज में और ओल्ड कंपनीज लेके, कैपिटल कंपनीज लेके, बट जब क्रैश आया तो आप सर्वाइव कर दे और आप नए बन गए। वो इमोशनली बहुत डिफिकल्ट है।
हम्म।
आप में इतनी इमोशनल इंटेलिजेंस होना कि कोविड का क्रैश आ रखा, आ रखा है, आप ऐसे डाले जा रहे हो, आराम से पॉपकॉर्न देख रहे हो, टीवी देख रहे हो और रिलैक्स कर रहे हो, वो इमोशनली डिफिकल्ट हो गया। आपको चूज करना पड़ेगा कि आप इतने इमोशनली डिफिकल्ट पाथ पे जा सकते हो क्या। अब क्या होता है, लोग कहते हैं मैं investing तो कर रहा हूं पर लॉस वाले शेयर में, मतलब जिस जिस शेयर में प्रॉफिट हो रहा है उधर तो मैंने ट्रेडिंग कर ली, जिस जिसमें लॉस होता गया वो कचरा सारा का सारा मैं रखता गया।
हम्म,
Only losers average down losers and buy loser stocks. तो आपको सबसे पहले इमोशनली डिफिकल्ट में क्या आप कर पाते हो नहीं कर पाते देख लो।
हम्म,
सेकंड होता है फिजिकली डिफिकल्ट, वो होता है ट्रेडिंग का टास्क कि साला सुबह मार्केट खुला उससे पहले आपको उठना है, देखना है यूएस में क्या हुआ, सेबी ने क्या बोला, आरबीआई ने क्या बोला, क्या फेड ने बोल दिया, क्या इस पॉलिसी आई, क्या चार्ट पैटर्न बोल रहा है,
हम्म। कौन सा वीडियो, कौन सा ट्रेंड, कौन सी कंट्रोवर्सी,
सब जानो। वो फिजिकली डिफिकल्ट टास्क है, वहां पे भी पैसा बनता है अगर आप उसमें एक्सपर्ट हो जाते हो। और थर्ड होता है
और फिजिकल इमोशनली भी है वो, आज सुबह ये लिया था अब ये हो गया, फिजिकल के साथ थोड़ा इमोशनल भी है, वो ज्यादा इमोशनल है कम इमोशनल है, पर यहाँ इन्वॉल्वमेंट दोनों का है।
हाँ, हाँ, यहाँ पे इमोशनल तो कुछ भी नहीं, आप, आपका स्टॉप लॉस पांच परसेंट का, वहां पे आपका स्टॉप लॉस है सौ परसेंट का, जीरो होगा तब तक मैं बैठा हूं यहाँ पे, और जीरो में मैं एवरेज डाउन भी कर रहा हूं क्योंकि मेरा कन्विक्शन है, मेरी स्टडी है पीछे।
हाँ
इमोशनल डिफिकल्ट में क्या होता है, वॉरेन बफेट एक स्टॉक को लेने से पहले सात साल स्टडी करता है। आप सात मिनट भी नहीं देखते और कहते हो कि मेरे को वॉरेन बफेट बनना है, कैसे पॉसिबल है?
हाँ सात सेकंड में टेली-, टेलीग्राम ग्रुप होता है, उसमें टिप आता है, ये उठा लो, अच्छा ये वाला है कि ये वाला उठा लेते हैं। <laughs> इस, इस टेलीग्राम ग्रुप की तीन टिप अच्छी आई थी, चौथी तो और ही अच्छी होगी।
हाँ।
अच्छा अच्छा, कई लोग क्या करते हैं टेलीग्राम पे, जैसे देखते हैं कोई भी ग्रुप पकड़ लिया, कहते हैं अभी इन्वेस्ट नहीं करेंगे, सात दिन देखेंगे क्या करता है।
और ये तो सबसे बड़ा स्कैम बना रखा है,
तो रोज सुबह टिप देखी, सब चली सही जा रही है, तो सात दिन देखेंगे, बोले सात दिन इसकी टिप एकदम सही गई थी, आठवें दिन में ले लूंगा। जब आपने नहीं लगाया था वो टिप सही गई थी, <laughs> जिस दिन आपने ली थी वो टिप घट जाएगी तुमको।
बंटा थार। ये तो बहुत बहुत खतरनाक सीन होता है, बल्कि मैं तो ये कहता हूं
ऐसा लगता है सर stock market में कोई कैमरा लगा के बैठा कि ऐसा क्या तू ले यही गिरेगा और तू छोड़ बस यही बढ़ेगा। <laughs> जो भी आपने शुरुआत में कहा ना कि जब पूरा बाजार कहेगा ये तो टूटेगा टूटेगा टूटेगा, तब तो ये बढ़ता जाएगा, और जब बाजार की चिंता खत्म हो जाएगी, अरे नहीं टूटेगा यार, छह महीने से टूट टूट करता है, टूटता तो है ही नहीं, देखना क्या बोल रहा था, उसी दिन ये टूट जाएगा।
हम्म यार इसमें ना साइकोलॉजी का भी गेम है यार।
खेलता है ये आपके साथ। हम्म
हमें लगता है कि हमें रिटेलर को बैठने के लिए कोई पचास हजार करोड़ का आदमी ये देख रहा है कि इसके पांच सौ रुपए में ले लूं, भाई वो फर्क ही नहीं पड़ता उसको, तुम क्या कर रहे हो।
वो तो क्या है, ऊपर वालों की लड़ाई चल रही है, दो बहुत भयंकर दो पार्टियों की लड़ाई चल रही है, आप कह रहे हो मैं भी मेरी तलवार लेके बीच में आऊंगा। अब उसमें उनको तो वो तो फूक मार रहे हैं, आप इधर उधर गिर रहे हो, पड़ रहे हो, कह रहे हो उसने मेरे को मारा। अरे उसने मारा नहीं, उसने तुम्हें हटा दिया कि भाई तुम्हारी लड़ाई नहीं, हमें लड़ने दो, अब तो गया क्यों बीच में?
तू गया क्यों बीच में?
तो इसके लिए <laughs> इसके लिए आपको सोचना पड़ेगा आप क्या करने आए हो। और एक तीसरा होता है बैलेंस पार्ट, जिसमें आप इमोशनली और फिजिकल दोनों का एक बैलेंस बना लेते हो, वो होती है swing trading.
हम्म।
तो अगर आप स्टार्ट कर रहे हो ना मार्केट में, मेरे हिसाब से सबसे पहले आपको म्यूचुअल फंड का पोर्टफोलियो बनाना चाहिए। सेकंड, आपको swing trading और IPO मार्केट से स्टार्ट करना चाहिए। फिर आपको अपने आप अपना कंफर्ट जोन मिल जाएगा। एक बार आपको swing trading में थोड़ा बहुत समझ आया कैसे काम होता है, स्विंग में क्या होता है, आप रफली बीस परसेंट का टारगेट रखते हो, आठ परसेंट का स्टॉप लॉस रखते हो फ्लैट। मतलब आठ परसेंट का स्टॉप लॉस मतलब ये हो गया कि जो भी आपने आज एक ट्रेड ली सौ रुपए के लिए, तो उसमें आपको कभी भी आपकी टोटल कैपिटल का एक परसेंट से ऊपर का लॉस हो ही नहीं सकता, क्योंकि आपने आठ परसेंट का स्टॉप लॉस ले लिया। और रूल बना लो कि एक स्टॉक जो भी मैं बाय करूंगा अपने टोटल पोर्टफोलियो का दस परसेंट ज्यादा नहीं बाय करूंगा।
हम्म।
एग्जाम्पल लेते हैं, सौ रुपए मेरे पास है, मेरे को ए स्टॉक पसंद आ रहा है तो मैं उसमें दस रुपए लगाऊंगा। जब मैंने दस रुपए लगाए तो उसमें दस रुपए मेरा स्टॉप लॉस है एक रुपया, तो अस्सी पैसा मान लो, एक रुपया मान लो, मतलब दस परसेंट आपका स्टॉप लॉस हो गया।
हाँ, अस्सी पैसा आठ परसेंट। हाँ,
जो आपका एक रुपया है वो आपको टोटल पोर्टफोलियो का एक परसेंट है। ये हो गया बेस्ट swing trading का काम करना। इसमें आपको टाइम भी मिलेगा, गलती करने के मौके मिलेंगे और इवेंचुअली आप सीख भी जाओगे।
क्योंकि आपकी दस गलती भी हो गई तो दस परसेंट ही अभी तक क्लियर हुआ है, दस परसेंट ही हुआ।
बस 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 बस।
लेकिन ये कि उस पर लॉजिक पे टिके रहना, क्योंकि कई आदमी कहता है मैंने मैंने दस परसेंट इन्वेस्ट किया, लेकिन यार स्टोर तो अच्छा दे रहा है तो दस और कर देता हूँ, ये तो और दे रहा है तो अब तो मैं फिफ्टी परसेंट लगा देता हूँ। ये कई लोग ऐसे हैं कि यार इस स्टॉक ने इतना रिटर्न दिया कि मैंने पहले तो इसमें दस हजार ही लगाए थे, लेकिन फिर मैंने पच्चीस कर दिए और पच्चीस पे इतना मजा आया कि मैंने पचास कर दिए, और जैसे ही मैंने पचास पे की अब तक का कमाया दमाया सब एक दिन में ले गए।
हम्म, ये सोचने वाली बात है कि बस वो पेटीएम जैसा ना निकल जाए, नो रिकमेंडेशन, बस ध्यान रखना।
हाँ हाँ हाँ।
ये स्टार्टअप का क्या चल रहा है,
सर स्टार्टअप में ये चल रहा है कि देखो, स्टार्टअप में मैंने एक वीडियो बनाया था कि यहाँ पे एक बंदे से कैपिटल ली, आपका वैल्यूएशन बढ़ा। जैसे मैंने
पेटीएम की स्टोरी समझाओ ना सबसे पहले।
सर पेटीएम की स्टोरी, मेरे को अभी करंट क्राइसिस पे बात करते हैं, क्योंकि इसकी स्टोरी करने जाएंगे तो बहुत लंबी स्टोरी भी, कहाँ से चालू कहाँ।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, अभी करंट क्राइसिस
करंट क्राइसिस की बात यह है कि भैया इसने मतलब अगर इसकी केस स्टडी अगर आप पूरी देख लोगे जो मैंने भी बनाई और उसके डेटाज वगैरह देखोगे तो ऐसा लगेगा नहीं कि यार कोई बैंक चलाया जा रहा था। एक बैंक जैसे नॉर्मल कंपनी चलाते हैं ना तो उसमें भी दुनिया भर की कंप्लायंस होती है, ये करना वो करना, ऐसे मत करना वैसे मत करना, बहुत रहता है। और बैंक में तो इसी चीज को टेन एक्स कर लो, क्योंकि बैंक तो बैंक है, तुमने आम जनता का पैसा ले रखा है। और पेटीएम के अंदर जो चल रहा था ये आम जनता का पैसा नहीं था, ऐसा लग रहा था लाला की दुकान चला रखी है कि केवाईसी मेंटेन करने, छोटे से छोटा आदमी भी केवाईसी का ध्यान रखता है। यहाँ पे पता चला कि लाखों अकाउंट ऐसे हैं जिसकी केवाईसी नहीं थे, लाखों, एक दो नहीं लाखों। एक अकाउंट ऐसा, एक एक पेन पे एक पेन है, उस पे सौ से ज्यादा अकाउंट खुले हुए हैं सेम पेन पे।
तो ये हुआ कैसे पॉसिबल और क्यों, इंटेंशन क्या था इसके पीछे?
इंटेंशन ये था, देखो स्टार्टअप में एक चीज गलती हमेशा होती है और मैं इस चीज से हाथ जोड़ के रखता हूँ, जैसे हमारे खुद का भी बिजनेस है तो उसमें कई लोग कहते हैं ना तेजी से बढ़ो तेजी से बढ़ो। सबसे ज्यादा एडवांटेज स्टार्टअप का है ते, तेजी, हाइपर ग्रोथ देते हैं। सबसे बड़ा डिसएडवांटेज भी स्टार्टअप का यह है तेजी। इनको इन्वेस्टर ने इतना पैसा दिया होता है कि भैया हमने तेरे को पैसा इसी बात का दिया है कि रेवेन्यू हर क्वार्टर ऑन क्वार्टर डबल कर, हर साल में चार गुना कर, आठ गुना कर। तो उस चक्कर में जो भी करते हैं ना एकदम मास लेवल पे करते हैं। तो इनको जैसे ही वो लाइसेंस मिला पेमेंट बैंक का, तो इन्होंने कहा भैया आप खाते खोल लें। अब खाते नॉर्मल रूट से खोले कि चलो एजेंट बना दिए, मैसेज डाल दिए, जाके खाते खुलवा लो, एजेंट को कह दिया जाके खोल दो। लेकिन पता चला यार धीरे धीरे रोज के दस बीस हजार अकाउंट खुल रहे हैं, ये खुल रहे हैं, मजा नहीं आ रहा। और उनको मजा क्या नहीं आ रहा, उनके इन्वेस्टर ने कहा होगा ये क्या बात है भाई, बैंक ले लिया तुमने लाइसेंस, तुम तो बोले थे लाइसेंस खोल के ऐसा ऐसा कर लेंगे, ये तो तुमने यार वीक ऑन वीक मजा नहीं आ रहा। तो बोले मजा नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, इंसेंटिव से मजा आएगा। तो इन्होंने पचास रुपए इंसेंटिव दे दिया कि जो एजेंट है ना पचास रुपए मिलेंगे भैया पर अकाउंट खोलने पे। अब भाई साहब भारत की जनता है और हर चीज में हम जुगाड़ लगाते हैं। ये कहते हैं ना, कॉल का आविष्कार जाने किसने किया था, मिस कॉल का आविष्कार भारतीय ने किया था। <laughs> ठीक है ना, ये चीज हमको ही आती है कि बीच में से कैसे चेस करनी। तो वो क्या कह रहा भाई, तो उन्होंने कहा पचास रुपए, तो हाँ ठीक है। तो बोले यार पचास रुपए सुबह, पचास रुपए में एक अकाउंट खुलता है, दिन भर में अगर मैं खोल लूँ बीस अकाउंट तो हजार हो गए, महीने भर के तीस हजार हो गए, मजा आ गया। तो शुरुआत में आप खोलने लगे, मैं आप मेरे पास आए, मैंने कहा आधार दो, अपने आधार दिया, मैंने कहा लग नहीं रहा, ये लग नहीं रहा, क्या करें, एक काम करता हूँ मैं कुछ कर देता हूँ, आप करो बहन जी कर देंगे, कुछ कर देंगे। तो वो जो उसमें लूप होल है ना छोटे मोटे, टेक्नोलॉजिकली इतना अपग्रेड नहीं था, बोले यार ये कर दिया। तो अब आप अच्छा पेन नंबर, पेन नहीं है आपके पास, अरे पेन नहीं है छोड़, अरे वो पेन पड़ा था ना, इसी का लगा दे, उसी का लगा दे, ऐसे कर करके उन्होंने बहुत सारी करके स्पीड में करा। तो अब खाते तेजी से खुले, पचास रुपये में मजा तो आया, लेकिन अब तो, तो पेटीएम लेवल पे मजा आने लग गया। अब इन पचास वालों ने कहा यार हम दिन में लगे रहते हैं, पचास बीस अकाउंट खोलते हैं, तीस हजार बनते हैं। इन्होंने कहा यार भाई आनंद भाई एक काम करो ना, मैं तीस रुपए आपको दूंगा, आप भी खोलो, तेरे को पच्चीस रुपए दूंगा तू भी खोल, तेरे को बीस रुपए दूंगा तू भी खोल, पंद्रह रुपए तू भी खोल। तो ऐसे आगे बांट दिए। अब मेरे को पर अकाउंट मिल रहा है पचास रुपए, मैं आपको दे रहा हूँ तीस रुपए। अब आप क्या कर रहे हो मुझे ही नहीं पता, आप कौन सा फोन लेके क्या ही नंबर डाल रहे हो, क्या ही चीज डाल रहे हो, कैसे एक्सेप्ट कर रहे हो। और पेटीएम लेवल पे शायद ये गलती हुई, मैं तो भाई उसको रिपोर्ट में तो तथ्य नहीं कर सकता कि ऐसा हुआ। पेटीएम लेवल पे कि उनको स्पीड करने के चक्कर में होता ना, या ऐसा करने से होता, बोले यार ये वाला लेवल हटा दे, इसको इजी करो, रजिस्ट्रेशन को इजी करो ताकि और खुले, इजी करो। तो इजी करने के चक्कर में कुछ बैलेंस एंड चेक्स जो लग रहे थे वो नहीं लगे, तो इतने सारे खाते खुल गए, इतनी चीज हो गई। तो इन्वेस्टर को लगा हाँ यार खाते खुल रहे काम हो रहा है, पेटीएम को भी लगा खाते खुल रहे काम हो रहा है, पर उनको नहीं पता था कि पचास रुपए और तीस रुपए के चक्कर में नीचे क्या गंदगी फैल गई।
हम्म, तो ये सारा मामला होगा। आप कहानी तो पेटीएम की बता रहे थे, बट हमारे हाई लेवल के व्यूअर्स समझ जाएंगे। मेरे को इससे कुछ और भी कहानी रिलेट हो रही थी धीरे धीरे।
वो तो सर अब हाई लेवल के व्यूअर्स है ना, तो समझ जाएंगे अपन क्या बात है। पर हाँ, जहां भी, जहां भी इस तरह के कमीशन बांट दिएंगे, मैंने कहने का मतलब क्या है, इन देखो इंसेंटिव, इंसेंटिव की एक बहुत बढ़िया प्यारी सी कहानी सुनाता हूँ, मेरी नज़र में बेस्ट कहानी है।
हम्म, नहीं बट समझ आ गया, कंट्रोल नहीं होगा और प्रोसेसेस नहीं होंगे।
जब मैं, हम एम्प्लॉय मैनेजमेंट की क्लास लेते हैं, सेल्स की क्लास लेते हैं ना, तो इंसेंटिव पे मैं वो एग्जाम्पल दिखाता हूँ। कोबरा कहानी है कि अंग्रेज जब, ये रियल स्टोरी है, जब अंग्रेजों के टाइम पे कोबरा बहुत सारे हो गए थे साहब, तो अंग्रेजों ने कहा यार इसको कोबरा कैसे खत्म करे यार, तो दिक्कत है। तो उन्होंने गांव वालों में कह दिया कि चलो एक काम करो, एक सांप मार के लाओ, एक रुपया मिलेगा।
तो गांव वालों ने कहा ठीक है आज दो सांप मार लाए, दो रुपए दिए। अब दो रुपए गरीब आदमी बोले यार दो रुपए में तो मजा आ गया यार। अब वो भाई साहब कुछ काम नहीं, सुबह पहले चार आदमी उठ के जंगल जा रहे हैं, जंगल में जाके बीस सांप मार के ला लेते बीस रुपए। अब उनको लगा इससे बढ़िया तो धंधा ही नहीं। अब ऐसे लगे तो उन्होंने एक महीने दो महीने में जितने कोबरा मौजूद थे सब साफ। अब कोबरा साफ तो इनकम साफ। तो बोले यार अब क्या करें, तो बोले यार अब तो कुछ नहीं कर सकते। बोले ठीक है, थोड़े दिन एकदम शांत हो गया। तीन महीने बाद ऐसा पता चला कि और कोबरा बढ़ने लगे। अब अंग्रेज कह रहे हैं पहले तो यार एक दो कोबरा दिखते थे, अब तो जगह जगह कोबरा दिखते हैं, ऐसा क्या हो गया? तो रिसर्च करी, टीम भेजी, पता पड़ा लोग बाग घरों में कोबरे की ब्रीडिंग करने लग गए कि अपन कोबरा पाल लेते हैं, अपन ही दो, अपन ही कोबरा बनाते हैं, दस कोबरा बनाएंगे, इनको मार देंगे, इन दस को बोलेंगे और दस बना, घर में ही कोबरे की ब्रीडिंग कर रहे हैं। तो अब क्या होता है, जैसे ही आपने तो इंसेंटिव देना अच्छी बात है, इंसेंटिव से आदमी काम करता है, पर इंसेंटिव देते टाइम उसको कंट्रोल करना इंपॉर्टेंट है कि इंसेंटिव कमाने के लिए क्या हरकतें कर रहा है। अब आदमी क्या करता है कि यार मैंने इंसेंटिव दे दिया, मेरा फायदा हो रहा है, अंग्रेजों को फायदा हो गया कि अपने कोबरा मर गए, मजा आ गया, तो देखा नहीं कि ग्राउंड पे क्या हो रहा है। पेटीएम वाले बोले अपने अकाउंट खुल रहे हैं, मजा आ गया, ग्राउंड पे क्या हो रहा है पता नहीं। वो ग्राउंड पे जो गंध होती है वो तो गांव वाले चले गए, माथे में तो अंग्रेज की आएगी, दिक्कत तो विजय शंकर जी को ही आई है और जो तीसरे पर्सन को आई।
हम्म। तो अब क्या होगा पेटीएम में? विजय शंकर जी को तो हटा दिया एक बार का तो।
एक बार के लिए तो हटा दिया, क्योंकि वो क्या होता है कि भाई सबकी नजर में आ रहा ना ये आदमी गलत, तो एक बार ध्यान डाइवर्ट या वाली बात होती है कि एक बार चलो ये जिम्मेदार आदमी था इसको तो हटा दिया होता ना, कोई बड़ी घटना घट जाती है, धरना प्रदर्शन होता है, बोला हाँ हमने थानेदार को सस्पेंड कर दिया, एसपी एसपी को हटा दिया, इसको एपीओ कर दिया, लोग कहते हैं हाँ जी कार्रवाई तो हुई है।
आ, लोग खुश हो गए।
तो अभी धीरे धीरे देखो गवर्नमेंट एकदम से भी कोलैप्स नहीं होने देगी।
हम्म।
उनतीस फरवरी की डेडलाइन दी थी, बढ़ा के पंद्रह तो कर दी, पर हाँ ये मैसेज स्ट्रॉन्ग दे दिया कि जब हम पेटीएम के साथ ये कर सकते हैं ना तो बाकी तो उसमें रही मत जाना। अभी तीन चार दिन पहले मीटिंग भी हुई थी, आरबीआई ने शायद बीस पच्चीस फिनटेक स्टार्टअप को बुला के बोला कि भाई साहब देखो उनके साथ तो एक्शन लेके तुम्हें दिखा दिया, तीन महीने दे रहे हैं, ढंग से कर लेना। तो अभी वो तो उसको देखते हैं ना कि एक आदमी को ऐसा पीट दो कि बाकी लोग डर जाए कि यार ये क्या कर दिया, तो सबसे बड़े को पीटो।
हम्म और सबसे बड़े को पीटो। हम्म।
इसको कहते हैं प्रिजन थ्योरी होती है। ये प्रिजन थ्योरी है कि एक कोई रील चल रही थी, रशियन माफिया था, माफिया था, अगर आप प्रिजन थ्योरी है कि तुमको दस साल की जेल हो गई, अब दस साल की जेल हो गई, जेल में तुम्हारा जीना आराम हो जाएगा, जेल में घुसते ही पहले दिन स्ट्रांग आदमी को कूट दो तो दस साल तुम्हारे जेल के आराम से बीतेंगे।
हम्म। हम्म।
<laughs> तो ये प्रिजन थ्योरी है। कुछ भी काम कर रहा है ना, एक स्ट्रांग आदमी के दो लपड़, तो बाकी सब घबरा के चलेंगे, बोले अरे इसको ही नहीं बख्श रहा, हमारा क्या कर लेगा।
हम्म। हम्म इंटरेस्टिंग।
ये है। और सर ये बाईजू वगैरह में क्या चल रहा है सर, बाईजू की कहानियां हैं,
ये तो आप जानोगे ज्यादा यार। यार देखो जो स्टार्टअप बड़े हम्म बस बस बस।
मतलब बाईजू में अगेन अगेन बाईजू में सेम चीज है, जो पेटीएम है वो बाईजू है। आप तो ये बताओ stock market में कि सेबी अलाउ कैसे कर रही है इसको, इतने सारे स्टार्टअप को, क्योंकि हाथ सबके हाथ ही चल रहे हैं साहब।
यार देखो वो देखो यार इंडियन stock market और स्टार्टअप का ना बहुत सिंपल सा मामला है। सेबी अलाउ कर रही है वो तो रूल है। रूल में अगर कोई चाहेगा मेरी रूल्स पूरे कर रहा हूँ तो मैं आऊंगा IPO, उसमें सेबी कुछ भी नहीं कर सकते, इसमें सेबी की कोई गलती नहीं है।
हम्म
अब मुद्दे की बात यह है कि इंडिया में चल क्यों नहीं रहे स्टार्टअप्स इतना इतने ज़्यादा कि स्टार्टअप्स के स्टॉक्स आते हो गए बट उसमें पैसा नहीं बन रहा, क्यों नहीं बन रहा, वो बनेगा भी नहीं। क्या होता है जब आप stock market में इन्वेस्ट करते हो हम क्या चाहते हैं भाई क्वार्टर ऑन क्वार्टर तेरा बता कितना ईपीएस ग्रोथ हुआ, चल बता तूने पिछले, पिछले, पिछले क्वार्टर में कितनी आरओई दिखाई थी, अभी तूने बढ़ाई या कम करी।
हम्म।
इस फिलोसफी में चलती है। हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर अच्छा इंप्रूवमेंट देखने की आदत है और हमारे पास ऑप्शंस बहुत सारे हैं। चार साढ़े चार हजार कंपनीज लिस्टेड है इंडिया में, फॉरेन मार्केट की भी एक्सेस है, फॉरेन तो छोड़ो चलो चार हजार इंडिया में लिस्टेड है। अब चार हजार में से मेरे पास पचास आए हैं स्टार्टअप, वो दिखा रहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर ज्यादा लॉस, वो दिखा रहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर ईपीएस में डी ग्रोथ, तो मैं क्यों जाऊंगा उसके पास? तो कभी भी एक बड़ा पैसा अठारह, देखो स्टार्टअप वर्ल्ड में जो फंडिंग चलती है वीसीज की तरफ से वर्सेस stock market, दोनों एक अलग चीज है। और इंडिया का इक्विटी मार्केट आज के दिन बहुत नया है to adapt to the startup world. अभी आप और हम इन्वेस्ट करते हैं किसी स्टार्टअप में, हम ही डर जाते हैं, उसको दस बार फोन करते हैं भाई तू क्या कर रहा है,
हम तो प्रॉफिटेबिलिटी के भूखे हैं, हम तो कहते हैं अपन सी हैं दोनों, हम कहते हैं भाई देखो रेवेन्यू अपनी जगह है, घर तो रेवेन्यू खाएगा थोड़ी, रेवेन्यू तो सौ करोड़ का है, हम क्या करें उसका, सौ करोड़ रेवेन्यू जेब में तो नहीं आ रहा ना, जेब से तो पांच करोड़ जा रहा है, तो अपन तो सी बैलेंस शीट देखते हैं, वो रेड देख के दिमाग टनक जाता है।
हम्म। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर इंप्रूवमेंट चाहिए, वो दे नहीं सकता स्टार्टअप।
हाँ, आप फिलोसॉफी पे एक और बात करते हैं इंटरेस्टिंग, जैसे फिलोसॉफी अभी आपने जो बताया, लॉजिक ये कहता है, मैं भी उसमें कहता हूँ कि साढ़े चार हजार कंपनियां हैं, तुमको ज्यादा दिमाग क्यों लगाना है, तुमको अगर कोई एक क्राइटेरिया बना के घूम रहे हो, तुमको कोई कंपनी ये तीन क्राइटेरिया पे नहीं फिट बैठ रही तो हटाओ ना, दुनिया भर के ऑप्शन बहुत है। पर अपनी इंडियन जनता ना कुछ स्टॉक पे अटक जाती है, जैसे मान लो अडानी के, अडानी जी के स्टॉक है, अटक गई उस पर जनता कि भाई इसी में कमाएंगे सारा। मैं कह रहा हूं अगर मान लो कोई स्टॉक है जिसमें कंट्रोवर्सी लगती है कि कभी वो तेजी से बढ़ जाता है, कभी वो तेजी से घट जाता है, कभी क्रैश आता है, कभी ऊपर बढ़ता है, कंट्रोवर्सी है, दुनिया भर की चीजें लगती है, तुम छोड़ दो, दुनिया जो सेफ चीजें हैं, स्टेबल चीजें, वहां दिमाग लगा लो। नहीं, उनको उसी में जानना है। हर क्रैश पे पूछेंगे ले ले क्या, हर गेन पे पूछेंगे बेच दे क्या, अभी क्या करना है, वो ऑब्सेशन वहीं पे। जैसे अभी भी पेटीएम है कि सर पेटीएम अभी क्रैश है ले ले क्या, सर पेटीएम में भी उठ गया हटा दे क्या। मैं कह रहा हूं तुम्हारा ये दो चार स्टॉक ही ऑब्सेशन क्यों है, ये दो पे ही जनता चल रही है क्या? साढ़े चार हजार स्टॉक है भाई, पैंतालीस स्टॉक होंगे ढंग के, ये पांच के बार बार अखबारों में नाम आते हैं, उथल पुथल होती है, छोड़ो पांच को, बाकी चालीस पे कुछ कर लो, पर नहीं, इनको पांच में ही करना है।
हम्म, ये आपने ना बहुत अच्छा स्टॉक सिलेक्शन क्राइटेरिया बता दिया यहाँ पे।
हाँ।
मैं आपको सिंपल सा पॉइंट बोलता हूँ, इससे हम टेक्निकल लैंग्वेज में कहते हैं ओनरशिप बायस।
हम्म।
जैसे कोई मेरा हो जाता है मुझे उसमें वैल्यू ज्यादा दिखती है, और जब वो टूटता है तो उसमें और वैल्यू दिखती है क्योंकि वो तो है तो मेरे पास ही।
हम्म।
और हमारी आदत क्या होती है, फॉर एग्जाम्पल हम लोग एक डॉक्टर है, हम, अ, क्वालिफाइड आईएएस ऑफिसर है और हम stock market में आ रहे हैं, तो हमें लगता है जिस तरीके से मैं मेरे प्रोफेशन में हमेशा सही रहता हूँ, यहाँ पे भी मैं हमेशा सही रहूंगा, तो हम मान ही नहीं पाते कि हम गलत हो रहे हैं। और आपका फिल्टर ये हो गया, एक ऐसा स्टॉक में अगर आप अपना ओनरशिप पैटर्न को रेगुलरली ट्रैक कर रहे हो और आपको पता चल रहा है कि ये स्टॉक में रेगुलरली रिटेलर अपना माल बढ़ा रहे हैं, ये हर एग्जाम्पल में होगा, चाहे सुजलॉन हो, चाहे डीएचएफएल हो, चाहे येस बैंक हो, पुराना, चाहे आप कोई सा भी सिलटेप ले लो, कोई सा भी स्टॉक ले लो, आपके लिए ये बहुत प्यारा फिल्टर हो गया और बहुत अमेजिंग फिल्टर हो गया। एक ऐसा स्टॉक जिसमें रिटेल इन्वेस्टर की होल्डिंग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ रही है, आपको उससे बचना है। एक ऐसा स्टॉक जिसमें एफआईआईएस की, डीआईआईएस की और इंस्टीट्यूशन की होल्डिंग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ रही है, उसमें आपको ध्यान लगाना है। क्योंकि क्या आपने कभी सुना है कि एक बड़ा इंस्टीट्यूशन ने कोई एक चिट्टा पिट्टर स्टॉक को उठा लिया, पेनी स्टॉक को उठा लिया?
हम्म।
वो नहीं देखते हैं।
उनको कोई मतलब नहीं पड़ रहा कि येस बैंक कहाँ जा रहा है, नहीं जा रहा है, या उनको येस बैंक तो चलो अब फिर भी अभी काफी सरकार ने संभाल लिया और एसबीआई वगैरह के सपोर्ट आ गया तो उसके बाद से ठीक हो गया।
हम्म।
बट कोई सा भी पेनी स्टॉक ले लो, एक्सवाईजी, जिसके हमें बहुत मैसेजेस भी आते हैं, टेलीग्राम पे बताए जाते हैं, क्या एफआईएस की वहां पे होल्डिंग बढ़ती है? उन स्टॉक में आपको पता चलेगा पचास साठ सत्तर परसेंट रिटेलर्स के पास है। अगर सत्तर परसेंट रिटेल आदमी के पास है तो उसको हर लेवल पर रेजिस्टेंस मिलेगा और हर लेवल पर वो टूटेगा ऊपर जाके। तो ये आप फिल्टर लगा लो, एक ऐसा स्टॉक जिसमें regularly F I S, institutions, mutual funds holding बढ़ा रहे हैं, वो आपकी एक पॉजिटिव लिस्ट में आना चाहिए।
हम्म।
एक ऐसा स्टॉक जिसमें रेगुलरली रिटेल इन्वेस्टर्स अपनी होल्डिंग बढ़ा रहे हैं, वो आपकी एक नेगेटिव लिस्ट में आना चाहिए, उसमें आपको थोड़ा बचना चाहिए। अगर आपके पास बहुत ज्यादा उसमें होल्डिंग है तो उसमें सावधान होना चाहिए। एक recent example, and it's again not a recommendation strictly, I X.
हम्म।
पीटा क्यों आई एक्स? आप देखो उसमें रिटेलर की कितनी होल्डिंग आई है, हर जगह चल रहा है कि भाई ये रेवोल्यूशनाइज कर देगा, ये तो सोल प्लेयर है, इसका कोई कंपटीशन नहीं है मार्केट में, ये तो ओनली एक्सचेंज है जहां पे ऐसा काम होता है, ये तो बेस्ट है। जब इतना ज्यादा उसको पब्लिसाइज किया तो ऑब्वियसली उसमें रिटेलर्स ने भर भर के पार्टिसिपेट किया और बाद में दिक्कत आई।
इसमें एक इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल बताता हूँ। जैसे जब क्रिप्टो नया नया आया था ना, तो उस समय जैसे इन्वेस्टमेंट वगैरह सब थोड़े छोटा मोटा ना, बहुत छोटे से छोटा एक इन्वेस्टमेंट कहीं किया हुआ था। तो मेरी एक थ्योरी है, तो जैसे मैं बैठा तो अब, अब घर में बातचीत होती रहती, अगर ले लिया, दो दोस्त बैठे घर पे चाय पी रहे हैं, आज ये हो गया वो हो गया, बातचीत होती है, तो मम्मी भी सुनती रहती है, आती जाती मम्मी ने सुन लिया गाना। तो मम्मी मेरे एक टीचर थी, गवर्नमेंट टीचर, वो गाँव में कहीं जाती थी, तो वो एकदम गाँव में कहीं ढाणी में स्कूल है, और वहाँ एक दिन कहती है, जैसे मैं, अरे सन्नी मेरे गांव में भी एक लड़का क्रिप्टो ये बिटकॉइन बिटकॉइन कर रहा था, तो मैंने मेरे दोस्त को बुलाया, मैं कहा बेच दे आज। <laughs> मैंने कहा जो न्यूज इतनी ज्यादा पहुंच जाए ना कि भाई गांव में, ढाणी में, इधर में, उधर में हर कोई आदमी लग रहा है, तो भाई साहब उसके दिन फिर अच्छे नहीं है।
<laughs> हाँ, हाँ,
उस टाइम के बाद, अच्छा उससे निकलने के बाद बहुत तगड़ा क्रैश भी आया था।
हम्म,
अभी बिटकॉइन अलग गणित है, वो कभी बढ़ता है कभी घटता है, क्रिप्टो एकदम गेम ही अलग है, लेकिन थीम ये है।
इलेक्शन के समय पे जब भी ये सट्टे वाला समय आता है ना, इलेक्शन के आसपास, कोविड आ गया तो नोटबंदी आ गई, तो इस समय पे ये सारी चीजें जहां पे ब्लैक का काम बहुत ज्यादा होता है वो बढ़ते हैं।
हाँ।
और ये आप हिस्टोरिकली देखना, मैं अभी की बात नहीं कर रहा। और मैंने एक बार शायद यूट्यूब पे एक वीडियो भी बनाया था, हमारा लाइव चल रहा था, उसमें मैंने कहा था कि अगर बिटकॉइन देखना ही है ना तो इलेक्शन से छह महीने पहले देखना, क्योंकि उस समय ना वो माहौल जमता है वहां पे।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हो जाता
और सिर्फ इंडिया के इलेक्शन नहीं, जैसे यूएस का इलेक्शन हो रहा है तो उधर तो और आपको माहौल दिखेगा कि भाई बिटकॉइन में आपको हलचल मिल रही है, अलग अलग क्रिप्टोज में हलचल मिल रही है, तो आप देख सकते हो वहां पे।
भाई बिटकॉइन और क्रिप्टो गेम ये है कि जहां पे बहुत ज्यादा पब्लिक इन्वॉल्व हो जाए वहां से दूरी बना लो, क्योंकि वो हो गया रिस्की, वो चीज बट गई।
हम्म,
जैसे कहने का था कि कोई डील एक्सक्लूसिव कब है, कोई डील, डील प्रीमियम कब है, जब उसमें बड़े-बड़े लोगों का या ऊपर ऊपर के लोगों का इन्वॉल्वमेंट है, कि क्लोज सर्किल लोगों का इन्वॉल्वमेंट है ना, जब तक वो चीज प्रीमियम है। जैसे मान लो कि कोई प्रॉपर्टी के भाव बढ़ रहे हैं, तो जहां पे मान लो, आ, लैंड का भाव है एक लाख रुपए बीघा है, अब वो एक लाख से जो दस लाख की जंप आएगी ना, वो बड़े-बड़े लोग ही करेंगे।
और जब बाजार देखेगा अरे एक लाख से दस लाख के भाव हो गए तो मजा आ गया। फिर दस लाख पे जैसे रिटेलर घुसना चालू करता है, आम आदमी घुसता है कि हाँ मैंने भी ले लिया, पान वाले ने भी कमा लिया, जूस वाले ने भी कमा लिया, दूध वाले ने भी कमा लिया, वो कमा लिया, वहां पे जैसे जैसे भाव बढ़ता है ना, फिर वहां पे उनकी तो एग्जिट चालू हो जाती है।
हम्म। हम्म।
तो जिस चीज का ज्यादा हल्ला हो जाए वहां से थोड़ा सा दूर ही निकल जाना चाहिए। और मैं कहता हूँ जब फ्लक्च भाई आपके पास अगर अनलिमिटेड कैपिटल है कि मेरे पास तो भाई सौ करोड़ रुपए पड़े हैं, एक करोड़ उधर लगा देते देखी जाएगी, तो, तो कुछ भी हो सकता है।
हम्म।
तो मेरे पास लिमिटेड के साथ दो लाख का पोर्टफोलियो, पांच लाख का पोर्टफोलियो, और ऐसे स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो जो एक न्यूज़ पे चढ़ता है एक न्यूज़ पे गिरता है, थोड़ा देख दाख के करो भाई साहब। और रिकमेंडेशन अगेन जिस जिसका नाम लिया जा रहा है, एक चीज ध्यान रखना, कहीं कोई रिकमेंडेशन नहीं है। अभी आजकल सर stock market थोड़ा सा है ना, मतलब जो रेगुलेटरी बॉडीज हैं, चाहे आरबीआई हो चाहे सेबी हो, ये स्ट्रिक्ट हो गए, मतलब कंप्लायंस को लेके आजकल चीजें छोड़ रहे नहीं है। और अभी देखा जाए तो अपने जैसे जी बिजनेस पे सेबी ने एक्शन लिया, जी बिजनेस के जो एक्सपर्ट हैं वो टिप दे रहे थे साहब, उस पर एक्शन हो गया। बीच में कुछ यूट्यूबर थे वो अपना कोर्स बेच रहे थे साहब, उन पर एक्शन हो गया। तो पॉइंट ये है कि एक आम आदमी जो मान लो कि कहीं जॉब कर रहा है, उसके पास इतना टाइम नहीं है, वो जॉब कर रहा है, बिजनेस कर रहा है, वो stock market में इन्वेस्ट करना चाहता है, कहीं से नॉलेज लेना चाहता है, तो ले तो ले किससे?
यार मेरे हिसाब से नॉलेज आप सबसे लो, सुनो सबकी, करो मन की।
हम्म।
और फिर एक बार आपने कर लिया ना, तो कभी भी टिप पे तो आप पैसा कमा ही नहीं पाओगे। स्टॉक्स में अगर आप ये सोच रहे हो कि आप टिप पे कमा लोगे तो वो सस्टेनेबल ही नहीं है। अगर सपोज करते हैं आपको एक मिल भी गया बहुत अच्छा टिप वाला जो बहुत अच्छी टिप दे रहा है, तो उससे आप सीखने पे फोकस करो कि भाई इसने किस चार्ट पैटर्न पे दिया या किस प्राइस एक्शन पे दिया। अगर आप सीखने पे फोकस करोगे आप इवेंचुअली कमाओगे। मेन आप सुनो सबकी, करो मन की। और मैं ये नहीं कह रहा कि कोई भी बंदा हंड्रेड परसेंट सही है हंड्रेड परसेंट गलत होता है, सारे होते हैं, बट सबसे मेन तीन बड़ी गलती होती है, अगर आपको उनके थोड़ा सा भी शक लग रहा है ना कि आदमी इन तीन में से एक चीज कर सकता है तो उनसे दूर रहो। सबसे पहला होता है फ्रंट रनिंग, कि भाई मैंने अगर कोई स्टॉक दिया, सपोज करते एक ऐसा टेलीग्राम चैनल बना रखा है जिसमें पचास हजार लोग जुड़े हुए हैं, वहां पे मैं एक स्टॉक डालता हूँ, स्टॉक डालते ही मैं कहता हूँ सौ रुपए में लेना है, दो मिनट बाद, एक मिनट बाद मेरे मैसेज आता है अरे दो सौ, एक सौ दो हो गया, टारगेट वन हिट, एक सौ चार हो गया, टारगेट टू हिट, एक सौ पांच हो गया, टारगेट थ्री हिट। अरे भाई तूने सौ रुपए में डाला है, पांच रुपए तो तेरे सब्सक्राइबर भी बढ़ा देंगे स्टॉक, और मतलब तूने पहले बाय कर लिया और तू हट रहा है।
हम्म, हम्म,
तो अगर कहीं पे भी आपको ऐसी दिक्कत दिखे वहां से हटो, वहां से दूर रहो।
ठीक,
ये आपके लिए एक वो होता है ना कि लाल घंटी है जिससे आपको बच के रहना है।
डन।
सेकंड, अगर कोई अपना पीएनएल दिखा रहा है बहुत ज्यादा कि भाई मैंने पचास लाख कमाए, मैंने एक करोड़ कमाए, आप उससे बचो।
हम्म,
मेरे को आप, मैं, हमारे बड़े बुजुर्ग क्या कहते थे, कभी भी अपनी इनकम किसी को बतानी नहीं चाहिए, चाहे कितनी भी कम है कितनी भी ज्यादा हो। यहाँ पे अगर कोई हर दिन का बता रहा है तो मैं सिंपल सा क्वेश्चन है जो काफी एक सेंसिबल क्वेश्चन भी, अगर आपको दिखाना है तो पूरा दिखाओ, पांच साल छह साल दस साल का दिखा दो पूरा।
हम्म, हम्म, सिलेक्टिव, सिलेक्टिव मत दिखाओ।
नहीं दिखाना तो फिर एक दिन का दिखा के मुझे क्या बता रहे हो, एक दिन का क्यों बता रहे हो? मैंने आज तक कभी भी अपना पीएनएल नहीं दिखाया, ना एक दिन का दिखाया ना एक साल का दिखाया। आप चलो हमारी कंपनी है प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, उसके फाइनेंशियल्स अवेलेबल है, वो एक अलग बात हो गई, अब उसका मैं कुछ नहीं कर सकता, वो अवेलेबल है। बट मैंने मेरा पीएनएल एज अ रूल मैंने एक बार दिखाया था, मतलब एक ट्रेड का दिखाया था, और मैंने उसमें बोल भी दिया था कि मैं दिखाऊंगा, मेरे दादाजी भड़क गए कि भाई ये तुम्हें अब ऐसी ऐसी समय आ गया कि तुम्हें अभी पैसे दिखा दिखा के करवाना पड़ रहा है, तुम क्या कर रहे हो। ये ट्वेंटी ट्वेंटी की बात है जिस समय मैंने स्टार्ट ही किया था काम।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो एक दिन वाले पीएनएल से ल्यूर होकर आपको कभी भी नहीं जाना कि अरे ये कमा रहा तो मेरे को भी कमा के दे देगा, भाई ये तुम्हारे पैसों पे ही कमा रहा होगा। तो ये चीज से बढ़ना है।
डन।
थर्ड, अगर कोई तुम्हें ये विश्वास दिला रहा है कि तुम दिन के पांच परसेंट, दस परसेंट, पच्चीस परसेंट कमा सकते हो, जो लॉजिकल नहीं है, तो वो आपको दूर है, वो रेड घंटी है। आपको कह रहा है कि भाई मेरे तो हफ्ते के दस परसेंट बचते हैं, कोई कह रहा है हफ्ते के दो परसेंट की मेरी स्ट्रैटेजी है, हफ्ते की एक परसेंट की स्ट्रैटेजी है जिसमें दस परसेंट का ड्रॉडाउन भी हो सकता है इमीडिएटली, मैं फिर भी कह दूंगा चल मान लिया। या महीने की मैं कह रहा हूँ कि दो तीन परसेंट मेरा आ रहा है, तीन परसेंट का रिटर्न है और बीस परसेंट का रिस्क है। अगर वो रिस्क भी साथ में बता रहा है और रिटर्न को बता रहा है दो परसेंट में निकालने की कोशिश करूंगा, समझ आ रहा है, पर इससे ऊपर पॉसिबल ही नहीं है, चाहे आप कितना भी रिस्क ले लो, higher the risk higher the return. तो अगर कोई आपको ये बता रहा है कि मेरे महीने में दो परसेंट आता है इस, इस स्ट्रैटेजी में, तो एट द सेम टाइम क्या वो आपको ये भी बता रहा है कि ड्रॉडाउन आए तो सीधा एक ही महीने में बीस परसेंट का भी आएगा?
हम्म,
क्योंकि आप देखो दो परसेंट ले क्यों रहे हो, इसलिए रहे हो क्योंकि कभी मेरे को एक साथ ड्रॉडाउन आया तो मेरा कवर होना चाहिए, ऐसी आपकी स्ट्रेटेजी है। तो दोनों साइड ऑफ पिक्चर वो बता रहा नहीं बता रहा, ये तीन मेन चीजें है जिसको ध्यान रखो। अगर आपको पॉइंटर्स में चाहिए कि भाई मैं किस पे विश्वास करूं नहीं करूं, आप उसका बैकग्राउंड देखो, कितना साल का एक्सपीरियंस है। ऐसा तो नहीं आज, आज ही अटैची उठाई, बच्चा सा है, खुद का तो कुछ है नहीं, आपको कह रहा है ऑडी दिलाऊंगा, खुद आ रहा है साइकिल पे। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि ऑडी वाले सही होते हैं, बट आप देख लो उसका बैकग्राउंड क्या है, एजुकेशन क्या है, रिस्पेक्ट क्या है, और क्या वो सेंसिबल बात कर रहा है क्या।
हाँ, हाँ। ऑडी तो एक ऐसा एक बिजनेस इंडस्ट्री है जहां ऑडी ही भगवान है।
हाँ हाँ नहीं बट नहीं नहीं हाँ उस
उस इंडस्ट्री की बात नहीं करते, वहां तो वो साइकिल से आके बीएमडब्ल्यू के सपने दिखाता है।
हाँ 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 बस आप ये थोड़ा बहुत बेसिक्स ध्यान रखो, एजुकेशन पे फोकस करो भाई, क्या एजुकेशन है, कितना एक्सपीरियंस है, क्या वो जो मैंने तीन रेड फ्लैग बोले उसमें आता है क्या आता है, तो उसको सीधा कांटा लगाओ और आगे चलो।
कुल मिला के टिप से कमाई होती है, बट देने वाले की, <laughs> लेने वाले की कमाई तो टिप से नहीं हो रही।
अगर आप टिप में सीख रहे हो, अगर कोई जनरली अच्छी टिप दे रहा है, आप उस पर चार्ट पैटर्न सीख रहे हो कि भाई किस लेवल पे दिया है, और खुद आप हो जाओ तीन महीने बाद कि यार मैं खुद निकाल पाऊंगा, बेस्ट है। और ऐसा नहीं कह रहा कि सारे टिप वाले या सारे रिसर्च एडवाइजर्स जो रिसर्च एनालिस्ट है सेबी रजिस्टर्ड वो गलत होते हैं, वो सही भी होते हैं, बट फिर उनका प्रोसेस होना चाहिए।
हम्म, हम्म,
वो ऐसा नहीं कि एक लाख के टेलीग्राम पे सीधा एक साथ डाल रहे ले लो, ऐसे नहीं डालेंगे वो फिर।
हम्म, हम्म, हम्म। भाई वो तो बेसिकली है ना कि जो बंदा है वो उसका काम क्या है, अल्टीमेटली आपने कहा बैकग्राउंड ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो सक्सेसफुल इन्वेस्टर है ना वो आदमी कहता है यार पहले मैं कमा लूं ना यार। भाई कोई जैसे बड़े इन्वेस्टर की जिनकी बात करोगे वो टिप थोड़ी देते फिरते हैं कि आज मैंने ये उठा लिया जी। बड़े इन्वेस्टर थोड़ी यूट्यूब चैनल बना के कह रहे हैं कि जी आज ये उठा लेना, बल्कि उनका यूट्यूब चैनल है तो वो गाइडेंस दे रहे हैं, वो नॉलेज दे रहे हैं, लर्निंग दे रहे हैं, टिप नहीं दे रहे।
हाँ, गाइडेंस दे रहे हैं, सभी दे रहे हैं गाइडेंस। हाँ हाँ हाँ, आप स्टडी में फोकस करो, आप लर्निंग में फोकस करो, अर्निंग अपने आप होगी।
टिप देने वाला है तो वैसे भी थोड़ा, क्योंकि उसका फायदा ज्यादा है। लर्निंग करोगे तो एल हट जाएगा और अर्निंग आ जाएगी, और अगर लर्निंग नहीं की तो अर्निंग हटके एल रह जाएगा, एल मतलब लॉस।
हाँ
सेकंड चीज जो आपने बताई, जो अपना पैसा दिखा के पैसा कमाए कि देखो जी मैंने ले लिया रेड कलर की फरारी और अब तुम अगर मेरे साथ इन्वेस्ट करोगे तो ये फरारी भी मिल जाएगी, तो पहले चेक कर लो उसकी है कि किराए पे लाया था।
हाँ हाँ।
और एक और चीज, जैसे अभी आपका देखो इतना 83 से आप लोग काम कर रहे हैं, दादाजी के खूब किस्से हैं, पिताजी के किस्से हैं, आपके खुद के किस्से हैं, और आजकल आपके यूट्यूब चैनल पे भी आप रोज एक किस्सा मैंने देखा आजकल कि रोज एक स्टोरी डालते हो, तो आपके करियर की एक दो स्टोरी मैं जानना चाहता हूँ, प्लस और माइनस दोनों की, जो आपके साथ हुई हो या आपने देखी हो या आपने सुनी हो, कि एक तो मासिव गेन, कि एक कोई भाई साहब थे, एक कोई अंकल जी थे, उन्होंने ऐसा कमाया कि कोई क्या कमाएगा, और एक लॉस की कि भाई साहब ऐसा गया कि किसका कोई क्या जाएगा।
हम्म, बहुत सारी स्टोरीज है यार। पहले आपको मेरी पर्सनल स्टोरी बताता हूँ, और वो मैंने कार ले रखी है, मेरे पास खुद के पास एक लग्जरी कार है, उसकी स्टोरी बताता हूँ। वो ये था कि ट्वेंटी ट्वेंटी में मार्च में मेरे फाइनल हो चुकी थी, मेरे को कार कौन सी लेनी है।
रफली पंद्रह सोलह लाख के आसपास की कार थी जो फाइनल हो चुकी थी। आ, हम लोग लोगों के लिए म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, उनके लिए मैनेज करते हैं। तो लोगों को मैं कह रहा था कि भाई तुम ये लाइफ टाइम मौका है तुम्हारा, तुम अभी इन्वेस्ट करोगे तो इतना पैसा आएगा कि अगर घर बेच के भी इन्वेस्ट किया तो तीन घर आ जाएंगे, दो साल में ऐसा पैसा आ जाएगा। ये लाइफ की तुम्हारी सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी। मैं लॉजिक देके समझाना चाह रहा था in short, different different example देके कि किस तरीके से बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आ रही है। एक दिन मेरे मेरे ही बहुत प्यारे इन्वेस्टर है जो मेरे घर से रफली बहुत पांच मिनट की दूरी पे ही रहते हैं, उनसे मेरी बात चल रही थी, वो कार लेते हैं। मैंने कहा यार कार मत लो, अभी कार थोड़ा लेते हैं, अभी तो इन्वेस्टमेंट का मौका है, रुको कार के लिए छह महीने बाद ले लेना। और रात में को रियलाइज हुआ साला मैं खुद कल कार लेने की सोच रहा हूँ यार। तो वहां पे मैंने डिसाइड किया कि चल एक बार रुकते हैं, अपन ऑलरेडी अच्छा खासा इन्वेस्ट कर चुके हैं मार्केट में, ये जो कार का पैसा है इसको भी निवेश करते हैं, क्योंकि अपन सबको कह रहे हैं, तो अगर मैं खुद नहीं कर रहा तो गलती हो गई। तो मैंने तो वो पंद्रह लाख सोलह लाख ही निवेश किए थे। कार मैंने ली रफली पौने दो साल बाद, और जो लग्जरी कार दी बाकी वो सारी मार्केट नहीं दी थी मेरे को। तो वो मेरा एक पहला ऐसा इन्वेस्टमेंट था जो मैंने बहुत गिल्ट में आके रोका था कि यार मैं दुनिया को कह रहा हूँ पंद्रह लाख की कार मैं खुद लेके आ रहा हूँ, ये गलत हो जाएगा। तो ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी थी। प्रॉफिट्स की तो बहुत सारी स्टोरीज मिल जाएगी। मेन प्रॉफिट क्या ना, जब आप म्यूचुअल फंड में निवेश, निवेश करते हो ना, आपको म्यूचुअल फंड्स में लॉन्ग टर्म निवेश में, swing trading में, इवन अगर आप swing trading कर रहे हो, इवन आप इंट्राडे कर रहे हो, आपको प्रॉफिट की कैलकुलेशन आपकी स्टार्ट होनी चाहिए हजारवें दिन के बाद से। पहले हजार दिन आपको फोकस करना चाहिए। अब वो हजार दिन कैसे बोला मैंने, मैं ये मान रहा हूं कि आप दिन में पंद्रह बीस मिनट एक घंटा दे रहे हो मार्केट को, इस हिसाब से हजार दिन। अगर आप पूरा मार्केट दे रहे हो तो शायद आपके लिए वो तीन सौ दिन में भी काम हो सकता है। तो जब आप ये फिल्टर को पास कर जाओगे उसके बाद आप अच्छा पैसा कमा पाओगे। लॉस की बात करो तो यार मैंने ट्रेडिंग फर्स्ट टाइम स्टार्ट करी थी अपने मुंबई में जब मैं गया था, मेरे एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज और एक्सपेंडिचर्स बहुत बढ़ गए थे अपनी जवानी के दिनों में। तो उस एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज को बचाने के लिए, क्योंकि मैंने बचपन से stock market देखा है, लोगों के लिए ट्रेड करिए, लोग मुझे बिठा के ट्रेड कराते थे, मैंने बचपन से stock market को सुना है आजू बाजू, तो मैंने खुद का अपना एक छुपके से डीमैट अकाउंट खुला के वहाँ पे अपने इंटर्नशिप के पैसे को और जो भी उधर से मिलते थे बोनस वोनस ऑफिस से, उसको निवेश करना स्टार्ट किया था। और तीन बार मेरा कैपिटल वहाँ पे जीरो हुआ था 2013 से लेके 2015 के बीच में। कैपिटल ज़्यादा था नहीं तो फिगर बताने में आपको इतना किक नहीं मिलेगी, पर वो तीन बार जीरो हुआ था। पंद्रह में मेरे पापा ने कहा कि बता दिया मैंने उनको कि यार मेरे को टेंशन हो रही है, जीरो कर चुका हूँ मैं, मैं तो सोचा कुछ इनकम आएगी, थोड़ा खर्चा पानी करेंगे, तो लफड़ा हो गया। पापा ने कहा अच्छा हुआ जीरो हो गया, अगर जीरो नहीं होता तो सीए पक्का फेल होता। फिर वहां पे मैंने गैप लिया, एक बार सीए की। सीए करने के बाद फिर मैंने रफली दो ढाई साल तक पापा के साथ ऑलमोस्ट डेली बैठता था, जो मैं कह रहा हूँ हजार दिन का टाइम वो मेरे को भी लगा था।
हम्म।
मैंने फिर उनसे सीखा, रफली इतनी सारी बुक्स पढ़ी, इतनी सारी नॉलेज ली, फिर प्रैक्टिकल देखा, उसके बाद चीज़ें सिंक्रोनाइज होने लगी। तो ये एक हो गया प्रॉफिट का। और लॉस का बताता हूँ आपको। अभी एक 2021 में ऐसी इच्छा हुई थी, मैं आपको ना इसका स्क्रीनशॉट भी दूंगा क्योंकि अमाउंट बड़ा है और आपको बड़ा मजा आएगा कि अपने को यूट्यूब से डॉलर्स आते हैं, हर महीने आते हैं।
हम्म। हम्म।
मैं कहा यार यूट्यूब से डॉलर आते हैं, अपने इसको शॉर्ट मारे यार, देखे तो सही क्या होता है। अपने को लग रहा है ये टॉप बन गया 82 83 के आसपास, 81 82 के आसपास, एक बार शॉर्ट मारते अपने आएंगे वो पे हो जाएगा।
हम्म।
और मेरे को करेंसी मार्केट का कुछ भी नहीं पता, सी भी नहीं पता। मैंने कहा चल शॉर्ट मारते हैं, और मैंने कहा यार दस हज़ार डॉलर के आसपास मार लेते हैं महीने में, क्या फर्क पड़ जाएगा, देखा जाएगा जो होगा। मैंने मार दी दस हज़ार डॉलर शॉर्ट। फ्राइडे का समय था।
इतनी है यूट्यूब इनकम?
<laughs> कितनी है वो छोड़ो, अभी बताता हूँ हुआ क्या, अभी बताता हूँ हुआ क्या, मजा आ जाएंगे।
हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। नहीं व्यूअर्स ने तो लगा लिया अच्छे अपनी इनकम कैसे शॉर्ट मार रहा था दस हजार का मारा तो ठीक है इतनी होगी।
<laughs> ठीक है, मतलब, मान लो आप जो भी मानना है मान लो, मैंने दस हजार शॉर्ट मारे, पौने पाँच था, फ्राइडे का समय था, मैंने शॉर्ट मार दिए दस हजार डॉलर शॉर्ट।
<coughs> चलो ठीक है ठीक है ठीक है। हम्म,
और मैं शांति से मैं अपने घर वालों से बात करने लग गया, फ्राइडे मूड में था, कॉल वॉल किए थोड़ा सा, और पाँच बज के एक मिनट में मैंने ऐसी बाई चांस मेरी पोजीशन खोल दी, गलती से खोलना नहीं था, और मेरे को देखी पोजीशन सीधे पचास हजार लॉस में। मैं कहा ये क्या है, दस हजार डॉलर में करेंसी में इतना मूव कैसे आ सकता है। मैं थोड़ा सा इधर उधर झांग भींग किया, देखा क्या हुआ, पता चला दस हजार इंटू यूएसडी में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है दस हजार डॉलर का, और मैंने दस हजार कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट मार दिए थे दस हजार डॉलर शॉर्ट मारने की जगह। तो मेरे दस हजार इंटू दस हजार डॉलर शॉर्ट में मार चुका था मार्केट में।
दस हजार भाई साहब भाई साहब भाई साहब तो क्या हुआ उस पचास हजार मतलब रिकवरी हो गई वहां पे क्या हुआ?
और मेरे को दो दिन मैं सोया नहीं। अरे बताता हूँ अभी आगे, मैं दो दिन सोया नहीं, मैं टेंशन में, मैं कहा यार लग गए, ये क्या हुआ। मैं मेरे जो करेंसी में काम करते हैं उनको फोन कर रहा हूँ दो दिन, क्या लगता है दस पैसे ऊपर तो नहीं खुल जाए। बोले तेरे को क्या फर्क पड़ रहा है दस पैसे पांच पैसे में। अब मैं उनको कैसे बताऊं कि मैंने ऐसा काम कर दिया, अब मैं खुद को गालियां दे रहा हूँ। दो दिन तक मैं सोया नहीं। मैंने कहा यार कभी लगता कि यार दस पैसे अपने डायरेक्शन में खुल गया तो साला सीधा दस लाख रुपए बनेंगे, अपने अगेंस्ट खुला तो दस लाख लग जाएंगे। और पिछले दस साल की हिस्ट्री देख ली कि भाई कितना खुलता है फ्राइडे के बाद मंडे को, <laughs> मेरे कितने लग सकते हैं, कितने आ सकते हैं, क्या हिस्ट्री का ट्रेंड रहता है, कितनी बार पॉजिटिव कितनी बार नेगेटिव। मैं तो चाहता हूँ नेगेटिव खुले।
सारी लर्निंग हो गई दो दिन में मतलब क्रैश कोर्स कर लिया आपने।
खुला market as a rule, market खुलते ही पहले टिक पे मैंने क्लोज किया, करीब चार पांच लाख साढ़े पांच लाख के आसपास का लॉस हुआ, बात खत्म हुई। और दस मिनट रुकता तो शायद पच्चीस लाख का प्रॉफिट तक भी पहुंचता, पर मैंने कहा यार हटाओ इसको, गलती हुई, <laughs> जान छुट्टी लाखों पाए।
मतलब
उसके बाद मैंने कभी करेंसी में काम नहीं किया। और एक चीज समझ आ गई कि दस हजार कॉन्ट्रैक्ट, दस हजार डॉलर होते एक कॉन्ट्रैक्ट में।
दस हजार
<laughs> तो ये था। एक बार शेयर में भी हुआ था।
हम्म,
शेयर मेरे को कुछ, मैं जब swing trading करता हूँ मैं हमेशा यूजुअली पच्चीस लाख के आसपास का बाय करता हूँ एक स्टॉक में, क्योंकि मेरा कन्विक्शन होता है तो मैं पच्चीस लाख का स्टॉक बाय करता हूँ। अभी तो मैंने पिछले एक साल से तो काफ़ी कम कर दिया है क्वांटिटीज, क्योंकि मेरा इंडेक्स पे और ऑप्शंस पे थोड़ा ज़्यादा चले गया, पर पहले twenty, twenty, twenty one, twenty two तक भी मैं पच्चीस लाख एक स्टॉक में बाय करता था। एक जीरो ज़्यादा लग गया, <laughs> ढाई करोड़ आ गए स्टॉक के, और वो स्मॉल कैप स्टॉक था, सवा तीन बजे लिया, ढाई करोड़ आ गया। मैंने कहा यार मेरे लेती तक टूट कैसे गया, मतलब मेरे लेती बढ़ गया फिर अचानक से टूट गया, ऐसे कैसे हुआ? तो चला ये तो मेरी क्वांटिटी की वजह से हुआ है। <laughs> तो ऐसी गलतियां कई बार हो जाती है, मैनुअल एरर।
उसमें प्लस में निकले माइनस में निकले
नहीं उसमें भी लॉस में यार, ऐसी चीज, ऐसी चीजों में यूजुअली आप लॉस में निकलोगे, और अगर रुक जाओ, हाँ हाँ
और अच्छी बात है लॉस में निकलना अच्छी बात है दोबारा गलती नहीं होगी।
उसमें साढ़े चार पांच लाख का लॉस था। मैं दोनों स्क्रीनशॉट आपको दे दूंगा और सारे प्रॉपर है।
मैं कह रहा हूँ अगर उसमें गलती गलती से लॉस प्रॉफिट हो जाता कि फॉरेक्स में एक बार लगाया था रात को मेरे से हो तो गई गलती लेकिन मैं निकल गया दस लाख प्लस में तो फिर अगली बार फिर लगा देते फिर नशा लग जाता फिर वो ना कभी कभी लगता है अपन ही भगवान है कि अपन तो गलती से किया तो ही दस लाख कमा ले सोच दिमाग आगे क्या करता था
हाँ हाँ नशा ही लग जाता। हाँ हाँ भाई मैं तो मैं तो दो रात ही सोचा था भाई मेरी पूरी नेटवर्क नहीं चले जाए, मैंने जितने शॉर्ट मार रखे पता चले दो चार रुपए ऊपर नीचे हो जाए तो दो पांच करोड़ लग जाए इधर, पता चले।
जा सकता है सब फॉरेक्स में तो कुछ भी हो सकता है इधर एक कोई ट्रंप ने कुछ कह दिया।
हाँ हाँ। और मेरे को पता भी ना कि क्या कितना ऊपर जाता है, वैसे वो दस पंद्रह बीस पैसे ऊपर नीचे चलता है, बट मैंने कहा यार ये तो बड़ा लफड़ा हो गया यार, ये तो अपन करोड़ों में शॉर्ट बैठ गए।
अनंत भाई अभी दुनिया भर के IPO आ रहे हैं, मतलब अभी रिकॉर्ड तोड़ IPO आ रहे हैं, मेरे हिसाब से हंड्रेड प्लस IPO आएंगे 2024 में, और हर वीक में कोई चार IPO पांच IPO ऐसे निकल रहे हैं, और मेन बोर्ड IPO भी आ रहे हैं, एसएमई IPO भी आ रहे हैं। एक तो सर हम व्यूअर्स के लिए आप एक चीज बताओ, इनमें डिफरेंस क्या हुआ, और अगर आदमी इन्वेस्ट करता है तो पहले IPO में लगा रहा है आदमी, जैसे भी आपने कहा जो बंदा स्टार्टिंग करे उसको इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो पहले अपना इंश्योरेंस करा ले, फिर अपना म्यूचुअल फंड का पोर्टफोलियो बना ले, और फिर शुरुआत करे swing trading से या फिर आपके IPO से।
IPO से।
तो IPO से शुरुआत कर रहा है आदमी, तो पहली बात मेन बोर्ड में लगाए या एसएमई बोर्ड में लगाते टाइम क्या ध्यान रखे, और बेटर क्या है दोनों में से?
आपको लग रहा है अभी बहुत ज्यादा IPOs आ रहे हैं ना, एक ऐसा समय था जहां पे दिन के चार पांच IPOs आते थे, तो हमने वो समय भी देखा हुआ है।
हम्म अच्छा,
तो ऐसा नहीं कि अभी ज्यादा है, अच्छे IPOs आ रहे हैं और अच्छी बात है।
हम्म
अगर लास्ट ईयर आपने आंखें बंद करके एसएमई में और मेन बोर्ड के सारे IPO में लगा दिया होता है और सब में आपको अलॉटमेंट मिला है, तो आपके प्रॉफिट वर्सेस गेन लॉस का रेशियो वन टू थ्री रहता है। तीन में आपको प्रॉफिट होता है, एक में लॉस होता है। ये लास्ट ईयर का रेशियो बता रहे हैं। अब इसमें क्या करना चाहिए, देखो दो अलग IPO होते हैं, एक मेन बोर्ड होता है, एक एसएमई होता है। दोनों में डिफरेंस इतना सा है कि मेन बोर्ड IPO में आपको वॉलेटिलिटी नहीं मिलती ज्यादा, थोड़ा सा काम ठीक ठाक होता है, आप शेयर्स में काम कर सकते हो। एसएमई में सिर्फ लॉट्स में काम होता है, जो यूजुअली डेढ़ दो लाख का लॉट होता है, तो आपको एक साथ डेढ़ दो लाख या तो आता है या फिर कुछ भी नहीं आता, और जब बेचते हो तब भी डेढ़ दो लाख एक साथ लगाना पड़ेगा। अगर मार्केट टूट गया तो हो सकता है उसमें आपको बायर ही नहीं मिले, तो आपका माल अटक सकता है। ये डिफरेंस आता है। नेक्स्ट डिफरेंस ये आता है, नॉर्मल IPO में लॉटरी चलती है, जो मेन बोर्ड IPO होता है उसमें लॉटरी चलती है। लॉटरी का मतलब क्या हुआ, अगर आपने रिटेल की एप्लीकेशन लगाई तो पंद्रह हजार लगाई, एक लाख निन्यानवे हजार लगाई, बात बराबर है, आपका पंद्रह हजार कैंसिल करी जाएगी अगर ओवर सब्सक्राइब हो गई। स्मॉल एचएनआई में दो लाख से दस लाख सब बराबर है अगर आपने ओवर सब्सक्राइब हो गया, और बिग एचएनआई में दस लाख के ऊपर सब बराबर है अगर ओवर सब्सक्राइब हो गया। एसएमई में ये होता है कि दो लाख की मतलब जो एक लॉट की होती है वो तो आपकी एक रिटेल होगी, उसके ऊपर सब एचएनआई है, और एचएनआई में प्रोपोर्शनेट बेसिस मिलता है। मैंने अगर सौ करोड़ लगाए तो मेरे वित्तीय प्रोबेबिलिटी ज्यादा है कि मेरे को वहां पे अलॉटमेंट मिल जाएगा। आपको जितना टाइम्स जाएगा उसके हिसाब से आपको वहां पे अलॉटमेंट मिल जाता है। ये दो मेन डिफरेंस है। स्टार्ट कर रहे हो तो मेन बोर्ड के IPOs जो अच्छे आ रहे हैं उसमें अप्लाई करो। स्ट्रैटेजी सिंपल सी है, जैसे ही लिस्टिंग हो, प्रॉफिट हो, लॉस हो, इमीडिएटली बेच के निकलना है आपको,
Listing day gain, listing day gain loss whatever उस दिन ही लेना है, रुकना नहीं है।
बस रुकना नहीं है। ये स्ट्रैटेजी मैं क्या ऐसी हवा में बता रहा हूँ, मैं हवा में नहीं बता रहा। जब मैंने पिछले पच्चीस साल का डेटा इस पे एक पूरा वीडियो बना रखा है, मैंने ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक का तो डेटा यहाँ पे कर रखा है। अगर आप लिस्टिंग डे पे प्रॉफिट लेते हो वर्सेस बाय एंड फॉरगेट करते हो कि एंड तक मैं होल्ड करूंगा, किसमें कितना गेन है, तो लिस्टिंग गेन के प्रॉफिट में रफली चार गुना आपको ज्यादा प्रॉफिट मिलता है।
हम्म
अगर आप सीएजीआर निकालते हो तो चार गुना ज्यादा मिलता है। तो ये स्ट्रैटेजी हिस्टोरिकली ज्यादा काम करिए। मैं मैथ्स का बंदा हूं, मेरे को मैथ्स और कैलकुलेशंस बहुत पसंद है, तो उसके हिसाब से आपको ये लिस्टिंग डे की स्ट्रैटेजी फॉलो करनी चाहिए। और मेरे ऑफिस में आज के दिन जो मेरे स्टाफ है, जो मेरे टीम मेंबर है, जो मेरे फैमिली मेंबर जैसे ही आज के दिन, वो पिछले दस दस साल से काम कर रहे हैं और एंजॉय कर रहे हैं। आज के दिन मैं कुछ देखता हूँ, कुछ लोग कहते हैं कि IPO खराब है, मैं कहता हूँ खराब है क्योंकि तुम्हें आता नहीं है या तुम्हें किया नहीं है। जिसने किया है और मल्टीपल नाम से किया है, आप कमाओगे पैसा, एक नहीं दस दस नाम से IPO लगाओ, अलॉटमेंट मिलेगा, आप मजे करोगे, लिस्टिंग एंड पे निकलोगे और थोड़ा सा स्टडी कर लो। अभी वन इस टू थ्री का रेशियो है, वो आप शायद one is to six, one is to seven भी ले आ सकते हो अगर आप थोड़ी सी स्टडी करके लगाओगे।
हम्म
आप राहुल भाई वीडियो बनाते हो, हम भी वीडियो बनाते हैं, प्रॉपर एनालिसिस करके बताते हैं, आपको उसमें समझ आ जाएगा कि भाई ये कंपनी कैसी लग रही है। फिर थोड़ा आप अपनी स्टडी कर लो, अपनी स्टडी करके बनाओगे तो आपको आइडिया लग जाएगा।
इसमें बस मेरा एक छोटा सा कंसर्न है कि मेरे आपकी स्ट्रेटजी से 99% तो मैं सहमत हूँ। एक परसेंट केस में मान लो कोई बहुत अच्छा स्टॉक है, जैसे मैं कहता हूँ for example again not a recommendation, Tata technology मुझे लगा क्या मस्त कंपनी है तो मस्त खेलेगी, तो अगर मुझे अलॉट हो गया तो मैं लिस्टिंग गेन लेके निकल जाऊं या बैठा रहूं एक दो साल?
तो उसमें मैं आपको दो स्ट्रैटेजी देता हूँ।
हाँ, क्योंकि मुझे लगता है होल्ड करना चाहिए उसको ऐसे।
देखो, एक तो था लिस्टिंग गेन ले लिया, लिस्टिंग गेन ले लिया, वो बात खत्म हो गई। सेकंड क्या होता है, IPO आने के बाद अगर कोई बहुत ही अच्छा IPO तो उसको ढाई दिन तक होल्ड कर जाओ, ढाई दिन बाद निकल जाओ। और ऐसा नहीं कि IPO वाली कंपनी को आपको छोड़ना है, मैं तो कहता हूं पिछले दो साल में जो IPO की कंपनी आई है वो सारी आपकी रडार लिस्ट में रहनी चाहिए। अब आप उनके चार्ट पैटर्न देखोगे, आप समझोगे क्या चीज होता है। हर एक IPO जो आता है वो IPO अच्छा लिस्ट हुआ, उसके बाद थोड़ा सा कंसोलिडेट होता है, होता है, फिर या तो खत्म हो जाता है या वो निकल जाता है। टाटा टेक्नोलॉजी, IREDA सब में बनाई है फ्लैट बेस, मतलब एक कंसोलिडेशन का छह महीने का पीरियड आता है, तीन चार छह महीने जहां पे वो रुकता है।
हम्म,
आप उस पीरियड में ध्यान रखो। अब मुझे नहीं पता कि कौन सा टाटा टेक्नोलॉजी निकलेगा और कौन सा कोई चिट्टर पिट्टर निकल जाएगा, आप उसका वेट करो और जब वो ब्रेकआउट हो रहा हो तो वापस ले लो, क्योंकि ये जो कंसोलिडेशन है अभी इस, इस समय ऐसे आने के बाद ऐसा हो रहा है, क्योंकि मार्केट बुल रन में है।
हम्म, हम्म, हम्म,
जब मार्केट खराब होगा तो ऐसे आने के बाद ऐसा कंसोलिडेशन होगा, फिर वहां पे वो रुकेगा और फिर बताएगा कि वो नीचे खत्म हो रहा है या ऊपर जाएगा। तो कंसोलिडेशन के बाद दस में से तीन IPO होंगे जो एकदम भाग जाएंगे, बाकी सात IPO में से चार IPO एकदम एवरेज जाएंगे, तीन चार एकदम निपट जाएंगे। तो ये प्रोबेबिलिटी आपकी बढ़ जाएगी जब आप उसको स्टडी करोगे। और पिछले छह महीने एक साल के IPO को हमेशा स्टडी करो। मेरे को अपने सबसे बड़े जो गेनर्स मिलते हैं वो यहीं से मिलते हैं। आप बिल्कुल सही कह रहे हो, जैसे I R E D हो गया, क्या परफेक्ट उसने फ्लैट बेस बनाया और बहुत वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट दिया, आपको बहुत परफेक्टली दिख जाएगा चार्ट में, एक बार खोल के देखना, आपकी आंखों के सामने होगा यार ये तो मैं ले लेता, तो आपके सामने स्टार्ट में चार्ट होगा तो आप ले लोगे।
हम्म। चार्ट बेस्ड, चार्ट भी थोड़ा सा सीखना चाहिए आदमी।
थोड़ा सा तो बेसिक तो आना ही चाहिए यार, आपको प्राइस एक्शन समझ आना चाहिए, क्योंकि प्राइस एक्शन भगवान है यार।
तो अनंत भाई अपना पॉडकास्ट को कंक्लूड करते हैं, मतलब कब इतना टाइम निकल गया पता ही नहीं चला, लेकिन जाते जाते अपने व्यूअर्स के लिए दो चीज मैं आपसे जरूर पूछना चाहूंगा, एकदम लास्ट आपसे दो सवाल। पहला सवाल कि आपने दो, मतलब बहुत सारे फील्ड में सक्सेस पाई है, पर दो फील्ड मतलब प्रोमिनेंट है जो दुनिया आपको फॉलो करती है। एज ए इन्वेस्टर आपको दुनिया फॉलो करती है कि यार आप क्या करते हो, और एज ए यूट्यूबर भी आपको दुनिया फॉलो करती है कि एज ए क्रिएटर आपने क्या किया। तो भी बहुत सारे फेलो यूट्यूबर्स या जो यूट्यूबर बनना चाहते हैं या इन्वेस्टर जो इन्वेस्टर बनना चाहते हैं, ये दो कम्युनिटी आपको देख रही है, तो इन दोनों के नाम एक एक message. As a YouTube creator आपने क्या आज चीज आपके फेवर में काम की और क्या आप सजेशन दोगे, और एज ए इन्वेस्टर क्या आपके काम करी और क्या आप सजेशन दोगे फेलो इन्वेस्टर फेलो यूट्यूबर्स को, ये सवाल।
देखो जब भी आप इसमें मैं चाहूंगा आप भी आंसर करना है इस क्वेश्चन को, क्योंकि आप बहुत अमेजिंग काम कर रहे हो और आपकी टीम बहुत प्यारी है और इतना प्यारा सेटअप आपने बना दिया और इतनी जल्दी बनाया है, देख के बहुत अच्छा लगता है, तो आप शायद और भी अच्छा बता पाओगे।
हाँ, हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट।
इसमें ना मैं हमेशा कहता हूँ, जब मैंने भी स्टार्ट किया था ना, हमेशा सब लोग आपको डिमोटिवेट करते हैं, चाहे आप stock market स्टार्ट करो। मैं जब जॉब छोड़ के आया था मुंबई में, मुझे लोगों ने कह दिया था कि भाई तेरा ब्रेकअप हुआ इसलिए तू अपने गाँव जा रहा है, कि भाई तू यहाँ पे दिल टूटा आशिक बन के देवदास बन के जा रहा है। जब मैंने यूट्यूब स्टार्ट किया तो कहा इसका अब तो बिल्कुल ही दिमाग ही खराब हो गया जो यूट्यूब पे ऐसे वीडियो बना रहा है, क्योंकि उस समय चलन था नहीं यूट्यूब का। आज तो आपको फेम से दिखा जाता है और यूट्यूबर है।
सही बात है।
उस समय देखते थे यार क्या ये कर रहा है, फिर कमियां निकालते थे, ऐसे बोलता है वैसे बोलता है। तो उसके लिए ना जाकिर भाई की लाइन है जो एक बार मैंने आपको पर्सनली भी पहले अपने जब डिस्कशन हुआ था उसमें भी बात आई थी, तो वो जाकिर भाई की लाइन से अपन क्लोज करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
एंड आई लव जाकिर भाई, अगर आप, आप देख रहे हो बाय एनी चांस तो आई लव यू यार, आप बहुत शानदार आदमी हो और जितना आपको रील पे देख के मजा आता है उतना आपको इन पर्सन मिलने में और ज्यादा मजा आया था।
हाँ, हाँ, हाँ।
हम लोग एक बार साथ में बैठे थे रात में, and is a beautiful beautiful person.
हम्म, हम्म,
उनकी लाइन है कि रुसवा के समुंदर पे तुझे पार कर दूंगा, तेरी जीती हुई बाजी को मैं हार कर दूंगा।
हम्म,
ये उन सभी के लिए जो आज के दिन आपको अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं। आप अपने दिल से बोलो जो आज आपको कह रहे हैं कि तुम सक्सेसफुल नहीं हो जाओगे, चाहे तुम्हारा पड़ोसी हो, चाहे तुम्हारा दोस्त है जो तुम्हारा दोस्त नहीं तुम्हारा दोष है जीवन में, या तुम्हारे रिलेटिव्स हो जो तुम्हें अंडर एस्टिमेट करते हैं।
हम्म।
रुसवा के समुंदर को पार कर दूंगा मैं, तेरी जीती हुई बाजी को हार कर दूंगा। मिलेंगे कुछ समय बाद तो तुम याद दिलाओगे तुम हमें कैसे जानते थे कि हम तुम्हारे पड़ोसी थे, हम तुम्हारे साथ कॉलेज जाते थे, हम तुम्हारे साथ ट्यूशन जाते थे, तुमने और हमने एक बाइक पे जाके समोसे खाए हैं, तुम याद दिलाओगे, मैं प्यार से सुन लूंगा और इनकार कर दूंगा। तो ना अभी शोरबाजी मत करो कि भाई मैं ऐसा करने, करने वाला हूं, मैं ये करने वाला हूं। सक्सेस अपने आप स्पीक करती है। जब सक्सेस होती है ना, किसी को कुछ बोलने की जरूरत नहीं होती, काम अपने आप होता है। जब आपकी एनुअल इनकम आठ फिगर, नौ फिगर, दस फिगर में भी जाएगी, दस फिगर खैर चलो आज नम, बड़ा नंबर हो सकता है, बट नौ फिगर तक जाएगी, इनकी भी जा रही होगी, आई एम वेरी श्योर। यहाँ पे आप लोग जो देख रहे हो उनमें से थर्टी परसेंट लोगों की जाएगी। अब वो कौन थर्टी परसेंट होगा मुझे नहीं पता। नौ फिगर इनकम में बात कर रहा हूं, दस करोड़ के ऊपर की इनकम आप में से थर्टी परसेंट लोगों की होने वाली है। अब कौन अपने आप को सीरियसली ले लेगा और कौन इस बात को कमेंट में जाके फनी कर देगा कि तेरी है नहीं है वो है, वो आप जाके देखना, स्टेटमेंट में देखना।
वो, वो मैं बता देता हूँ आपको, जो कमेंट में फनी कर देगा वो सत्तर परसेंट में है, उसकी गारंटी मैं ले रहा हूँ, सत्तर में ही है।
सत्तर परसेंट में तो आपके ऊपर है, उसके ऊपर वो आपके ऊपर है। पर अगर आप इस बात को सीरियसली ले रहे हो ना, तो इंडिया जिस तरीके से ग्रो कर रहा है आने वाले दस सालों में आप में से थर्टी परसेंट की नाइन फिगर इनकम होने वाली है। अब उसके लिए आप कितना काम करते हो या कितना शोरबाजी करते हो या किसको प्रूव करने में लग जाते हो, वो आपके ऊपर है। काम करो, कर्म करो, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, अपने आप आपको सक्सेस मिलेगी। और मार्केट में काम करने का सिंपल सा तरीका है, स्लोली एंड ग्रेजुअली स्टार्ट करो। इंट्राडे भी बहुत अच्छा होता है। मैंने यहाँ पे शायद कुछ बातें इंट्राडे के लिए कई बार मना कर दी हो, बट मैं खुद भी इंट्राडे रेगुलरली करता हूँ, डिस्कस करता हूँ, बात करता हूँ, पर एक ग्रेजुअल प्रोसेस है, उस प्रोसेस में जाओ कि म्यूचुअल फंड का भी पोर्टफोलियो है, स्टॉक सीख रहे हो, फिर इंट्राडे कर रहे हो, इंट्राडे में पता है क्या रिस्क है, सीख के सीख के काम करोगे तो आप इतना ज्यादा सस्टेन कर पाओगे, मार्केट में टिके रहोगे। इंट्राडे में भी क्या है, आप क्या एक दिन में कमा लोगे? नहीं, टिके रहना, क्रीज पे टिके रहने के भी आपको रन मिलते हैं। आप अगर टिके रहोगे आप इवेंचुअली पैसा कमा के जाओगे। इंडिया जिस तरीके से ग्रो करेगा आने वाले पांच सालों में, आप पैसा कमाओगे अगर आप यहां पे हो, नहीं हो तो जय श्री राम
मतलब तुम्हारी जिम्मेदारी है पिच पे रहने की, रन अपने आप बन जाएंगे।
बन जाएंगे।
कहीं कुछ नहीं होगा तो तुम्हारे बैट से अड़ के बॉल चली जाएगी बाउंड्री पे, टेंशन मत लो, खड़े तो रहो, <laughs> खड़े तो रहो तुम।
बाईस भी मिलेंगे तुम्हें। हाँ हाँ,
और धीरे धीरे क्या तुम दो पांच ओवर मेडन निकालोगे, वो सामने वाला थक के हल्की बॉल फेंक देगा, तब छक्का मार देना।
हम्म।
पर पिच पे खड़े रहना तुम्हारा बहुत ज्यादा जरूरी है।
आप बताओ सर।
मेरा अगर एज ए इन्वेस्टर या एज ए यूट्यूबर बात करते हैं सबसे पहले तो यूट्यूबर देखो, चाहे मैंने यूट्यूब की बात की हो चाहे बिजनेस की बात की हो, the only game is consistency. Consistency जो आपने कहा उससे रिलेटेड है। हम क्या क्या कि जैसे मान लो कोई काम किया, यूट्यूब है, आपने दस वीडियो बनाई, अरे दोस्त ने कुछ बोल दिया मैं नहीं बनाता, फिर थोड़ा थोड़ा सा जो दम लगाया, अरे गर्लफ्रेंड ऐसे बोल रही है मैं नहीं बनाता। तो तुम क्या किसी भी चीज पे काम करते हो, थोड़े से टाइम के बाद कोई कुछ कह देता है और तुम हिल जाते हो, बस वो काम नहीं करना है। कंसिस्टेंसी एंड फोकस, ये दो चीज आपको जिता देती है। और फोकस का मतलब यह है saying no to hundred other good things. तुम जब भी एक काम कर रहे होंगे ना कि मैं ये कर रहा हूं, ये एक अपॉर्चुनिटी और आई है, हाँ ये तो आने दो, साइड हटाओ, अभी मैं ये कर रहा हूँ, और ये भी आया, अरे ये करने दे। तो जब किसी एक चीज पे फोकस के साथ काम कर रहे हो, कंसिस्टेंट कर रहे हो, आज नहीं तो कल रिजल्ट तुमको मिल जाएगा, सफलता तुमको मिल जाएगी। तो बीच में कोई इधर खींचे कोई इधर खींचे, अपन को उधर जाना नहीं है। क्योंकि इंडिया के बारे में देखो सिंपल सी बात कहते हैं, मतलब कहते हुए अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन अब समाज है तो ऐसा ही है। इंडिया के नॉर्मली मेंटेलिटी कही जाती है कि क्रैब मेंटेलिटी है। अगर आसपास में दस दोस्त बैठे हैं, समाज में रिश्तेदार में दस लोग बैठे हैं, और एक जैसी प्रगति करना चालू करेगा, नौ का धर्म है कि पकड़ के टांग खींचना, <laughs> वो टांग पकड़ के खींचेंगे। वो कल्चर नहीं है, ये कोई ऐसा कल्चर नहीं है कि ये आगे बढ़ रहा है तो उसको बढ़ने दो। खुश होना तो बहुत दूर की बात है, खुश होना तो अलग ही कुछ हो गया कि ये आगे बढ़ रहा है मैं खुश हो गया। मैं कहता हूँ खुश छोड़ो, तुम कहो कि यार ठीक है बढ़ रहा है बढ़ने तो मेरा क्या लेता है, नहीं वो बढ़ रहा है तो मेरा लेता है भाई, टांग पकड़ लूंगा, उसकी बुराई करूंगा, ये करूंगा वो करूंगा, ऐसे कैसे बढ़ गया। तो वो एक कल्चर है। तो भैया ये मान के चलना कि तुम्हारी सफलता बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आएगी, और वो उसका उनका एक ही तरीका है कि क्रिप करेंगे, बातचीत करेंगे, टांग खींचेंगे, बस ध्यान मत देना, लगे रहना। फिर जब वो आएंगे तो आनंद भाई ने कहेगा कि, कि सर हिला देना कि हाँ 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 नहीं बेचाना है भाई, <laughs> तो वो पता ही है तुम्हें क्या करना है उसके साथ।
<laughs> और ना दोस्तों की चिंता मत करो, आपने बिल्कुल सही कहा, जब तुम स्ट्रगल कर रहे हो ना तुम्हारे कोई दोस्त नहीं होता।
हाँ हाँ
एक बार तुम सक्सेसफुल हो जाओगे दोस्तों की लाइन लगी रहेगी तुम्हारे दोनों हाथ फैला के।
नहीं नहीं भाई, सिंपल सा देखो, आनंद भाई ने भी कहा ना, ठुकरा के मेरा प्यार तू इंतकाम देखेगी। <laughs> तो आप तो सोचे कोशिश करोगे, आपका आपका जब दिल टूटेगा ना, कई बार क्या होता है कि कई बार आदमी इसी, जैसे एक बहुत अच्छी लाइन है कि good is the enemy of great.
<laughs>
आदमी महान क्यों नहीं बन पा रहा? क्योंकि वो गुड है। आदमी जिंदगी उसकी क्या ठीक ठाक चल रही है, बढ़िया ठीक ठाक घर है, ठीक ठाक गाड़ी है, ठीक ठाक दोस्त है, ठीक ठाक मजे है, वो ठीक ठाक के चक्कर में रह गया। टॉप पे कौन खींच गया पता है कि यार मेरे दोस्त ही नहीं, क्या करूं, तो फिर मैं यही कर रहा हूं। अब यार गाड़ी ठीक नहीं, गाड़ी है ही नहीं, मैं तो बस में जाता हूं, तो क्या करूं। तो जिसके पास नहीं था ना गुड, वो गुड के चक्कर में फंसा ही नहीं, वो सीधे ग्रेट पे निकल गया। और जो गुड पे मतलब कंफर्टेबल होकर रुक जाते हैं।
हम्म।
मेरे कई लोग बिजनेस में जिनकी ग्रोथ नहीं हो पा रही, कारण क्या है? विजन नहीं है। विजन क्यों नहीं है? क्योंकि अटक गए। वो कहते हैं राहुल जी लाख रुपए की कमाई है, दो लाख रुपए के हमारे खर्चे हैं, दो लाख हम कमा लेते हैं, घर है ही, गाड़ी है ही, बच्चे अच्छे स्कूल में जाते ही है, और क्या चाहिए। बस वही उनकी जिंदगी खत्म। वहां वो कहते हैं कंफर्टेबल हो गया ना, खत्म हो गया। तो कंफर्टेबल नहीं होना। और ये ना कई बार अच्छे दोस्त, अच्छा प्यार, अच्छा अच्छा ये कंफर्टेबल कर देते हैं। आदमी कहता है जिंदगी में मजा है, तो वो आग जलती रहनी चाहिए। तो ये किसी को ब्रेकअप से आग मिलती है, किसी को दोस्त के धोखे से आग मिलती है, किसी को पेरेंट्स के तानों से आग मिलती है, पर वो आग मिले तो उसको ऐसे आग में जल नहीं जाना, उस आग को एनर्जी बन के, चिंगारी बन के और आगे बढ़ाना। मेरा तो ये मानना।
What a perfect closing यार, मजा आ गया।
Thank you sir.